हेलो बच्चों, मेरा नाम है अभिनव पाठक और मैं लेकर आया हूं आपके पास class 10th का अगला One Shot जिसका नाम है त्रिभुज। ठीक है, तो आज हम लोग ट्रायंगल का One Shot कंप्लीट करने वाले हैं। एक ही लेक्चर में पूरे चैप्टर को हम लोग आज कंप्लीट करेंगे। ठीक है, तो जो बेसिकली अभी तक हम लोग जो One Shot अभी तक देख रहे थे उनकी अगर हम चर्चा कर लें थोड़ी सी, तो हम लोगों ने काफी चैप्टर्स के One Shot ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं। पिछला One Shot जो हम लोगों ने देखा था वो त्रिकोणमिति के कुछ अनुप्रयोग का One Shot था, जहां से भी लॉन्ग क्वेश्चन बनने के सबसे ज्यादा चांसेस रहते हैं। और मैंने सारे वो लॉन्ग क्वेश्चंस कराए थे, मैंने सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस वो कराए थे जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सभी लोग हम आशा करते हैं कि उन One Shot को अच्छे से कंप्लीट कर रहे होंगे, क्योंकि मैं सभी के वहां जब भी One Shot कंप्लीट होता है मैं सभी के कमेंट जरूर पढ़ता हूं जो लास्ट में बच्चे लिखते हैं, और जो लास्ट तक बैठा है लिख रहा है मतलब कि उसने पूरा One Shot कंप्लीट किया, मैं ऐसी आशा करता हूं। ठीक है, तो उम्मीद है कि आप लोग अच्छे से देख रहे होंगे, क्योंकि आप देखो अब टाइम अपने पास बहुत कम बचा हुआ है। अगर आप देखो तो अब लास्ट का ही टाइम चल रहा है और सारी छुट्टियां अब हम लोगों की खत्म हो चुकी हैं, तो अब जो मेहनत करनी है वो प्रॉपर मेहनत हम लोगों को स्टार्ट कर देनी है। ठीक है, क्योंकि अब ये दो तीन महीने में जो है वही हमारा रिजल्ट डिसाइड करेगा कि किस डायरेक्शन में हम चल रहे हैं। तो अब किसी लापरवाही के बगैर आप क्या करो, जम के अपनी पढ़ाई करना स्टार्ट कर दो और उसी के अकॉर्डिंग हम लोग One Shot अपने कंप्लीट करेंगे। ठीक है, तो बिना किसी देरी के हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं आज त्रिभुज चैप्टर, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, जहां से शॉर्ट क्वेश्चन भी बनता है और लॉन्ग क्वेश्चन भी बनता है, दोनों टाइप के क्वेश्चन बनते हैं यहाँ से। बेहद इंपॉर्टेंट चैप्टर है, थोड़ा सा लेंथी चैप्टर है। वैसे 6.5 तक हुआ करता था, अब तो 6.1, 2, 3 तीन ही एक्सरसाइज है, उनको एक एक करके हम लोग क्वेश्चन प्रैक्टिस के अकॉर्डिंग उनको अच्छे से कवर कर लेंगे। ठीक है, स्टार्ट करते हैं फिर बिना किसी देरी के। तो सबसे पहले हमें क्या-क्या चीजें यहां पर पढ़नी है उसकी बात कर लें अगर, तो सबसे पहले हमें समरूप आकृतियों के बारे में जानिए। बेसिक सी एक्सरसाइज दी गई है 6.1, बहुत सिंपल सी एक्सरसाइज है, आसान सी एक्सरसाइज है, एक बार में ही समझ में आ जाएगी। रिक्त स्थान की पूर्ति वाले वहां पर क्वेश्चन दिए गए हैं। यहां से ज्यादातर क्वेश्चन के चांस हैं बहुविकल्पी क्वेश्चन आएगा, एक नंबर का क्वेश्चन ही बनता है 6.1 एक्सरसाइज, इससे बड़ा क्वेश्चन नहीं बनेगा। 6.2 और 6.3 जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है। 6.2 की बात कर लें और चाहे 6.3 की। 6.2 में हम त्रिभुज की समरूपता, जहां पर हम थेल्स प्रमेय के बारे में जानते हैं। थेल्स प्रमेय बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि उस पर आधारित क्वेश्चन सबसे ज्यादा बनते हैं। प्रमेय तो अपने आप में इंपॉर्टेंट है ही, साथ में उस प्रमेय के अकॉर्डिंग जो क्वेश्चंस बनते हैं उनकी भी आज हम प्रैक्टिस अच्छे से करेंगे, ताकि उस पर किस प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं। तो 6.2 में हम थेल्स प्रमेय के बारे में जानेंगे, उस पर प्रमेय पर जो क्वेश्चंस बनते हैं उनके बारे में जानेंगे। और फिर बाद में 6.3 आती है जहां त्रिभुज की समरूपता के लिए कुछ कसौटियां हैं, कोण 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 जो समरूपता दी गई है उन कसौटियों के बारे में हम यहां पर 6.3 की भी चर्चा करेंगे, जहां पर से लॉन्ग क्वेश्चन बनने के सबसे ज्यादा चांसेस हैं। 110% एक लॉन्ग क्वेश्चन यहां से बनेगा ही बनेगा ही, उसमें कोई शक है ही नहीं। तो हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं 6.1 से, जहां पर हम पहले स्टार्ट करते हैं त्रिभुज की समरूपता पर आधारित क्या-क्या चीजें होती हैं, क्या होता है समरूपता या समरूप आकृतियों का मतलब क्या है। सबसे पहले समरूप आकृतियां जो होती है उसके बारे में हम लोग जानते हैं।
मैंने यहां पर दो चीजें लिख रखी हैं, स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहली चीज लिखी है सर्वांगसम आकृति, दूसरी चीज हमारे पास है समरूप आकृति। ठीक, हम लोगों ने नाइन्थ क्लास में जो पढ़ा था वो हम लोगों ने जाना था सर्वांगसम आकृतियों के बारे में। नाइन्थ क्लास में हम लोगों ने सर्वांगसमता के बारे में जानी थी ना चीजें। अब हमें इस क्लास में 10th में समरूप आकृतियों के बारे में ही चर्चा करनी है। आगे समरूप आकृतियों के बारे में ही हम चर्चा कर रहे होंगे। ऐसा नहीं है कि सर्वांगसम आकृतियों के बारे में बिल्कुल चर्चा नहीं करेंगे, इसको भी साथ लेकर चलेंगे, इसको भी लेकर चलेंगे। तो दोनों में पहले अंतर स्पष्ट कर लेते हैं, जिससे थोड़ी सी क्लियरिटी आ जाएगी कि क्या होती है सर्वांगसम आकृति और क्या होती है समरूप आकृति। अगर हम सर्वांगसम आकृतियों की बात करें, जो सर्वांगसम आकृति होती है, इसमें दो चीजें हमें याद रखनी है बेसिकली, कि एक तो इसका आकार समान होगा, समान आकार लिख देते हैं यहां पर, समान आकार होगा, समान आकार मतलब कि समान आकार का मतलब है कि जैसे कि शेप सेम होगा, जैसे एक वृत्त है तो दूसरा भी वृत्त होगा, एक त्रिभुज है तो दूसरा त्रिभुज होगा, एक वर्ग है तो दूसरा वर्ग होगा, एक आयत है तो दूसरा आयत होगा। तो यहां पर भी समान आकार होने वाला है। यहां पर भी अगर समरूप आकृति में बात करें, यहां पर भी आकार जो होगा वो हमारे पास समान होगा, मतलब कि समान आकार रहेगा, शेप यहां पर भी समान रहेगा, समान आकार, समान आकार। ठीक, दोनों में दूसरा पॉइंट जो है वो थोड़ा सा डिफरेंस है। दूसरा पॉइंट ये है कि इसकी जो अमाप होगी, जिसकी जो माप, अमाप मतलब कि एक प्रकार से माप, मेजरमेंट, जैसे कि यहां पर हमने वर्ग बना रखे, अगर इस वर्ग की एक भुजा दो सेंटीमीटर की है तो इसके बाद जो दूसरा वर्ग होगा, मतलब जिसके साथ हम इसकी सर्वांगसमता देख रहे होंगे कि ये वर्ग इसके सर्वांगसम है या नहीं, तो उसकी भी भुजा, प्रत्येक भुजा कितनी होगी, दो सेंटीमीटर की होगी। मतलब कि आकार भी समान है और सारी मतलब जो माप होगी वो भी समान है। जैसे कोई वृत्त है, मान लो चार सेंटीमीटर त्रिज्या का कोई वृत्त है, तो दूसरा वृत्त भी होगा वो भी सेम चार सेंटीमीटर का है, तो वो सर्वांगसम आकृति होती है। और जिन आकृतियों का शेप तो समान है, मतलब एक वृत्त है, ये भी वृत्त है, लेकिन यहां से हमें दिख रहा है कि इसकी जो त्रिज्या है वो कुछ ज्यादा है, इसकी त्रिज्या कुछ कम है, इसकी त्रिज्या कुछ और कम है, इसकी त्रिज्या कुछ अलग है, मतलब सभी की त्रिज्याएं अलग अलग है, लेकिन आकार सभी का समान है। यहां पर भी वृत्त है, यहां पर भी वृत्त है, ये भी वृत्त है, ये भी वृत्त है। तो जब आकार समान हो परंतु उसकी माप समान ना हो, अमाप उसकी समान नहीं हो, तो वहां पर वो समरूप आकृति होती है। जब यहां पर आकार समान हो साथ में अमाप भी समान हो, क्या हो, अमाप भी, भी समान होगी, अमाप भी समान होगी। अमाप का मतलब समझ रहे हैं ना, उसका मेजरमेंट कि कितनी त्रिज्या है या कितनी भुजा की लंबाई है। ठीक, ये दोनों पॉइंट यहां पर इंपॉर्टेंट है। यहां पर अमाप का समान होना कोई आवश्यक नहीं है, अमाप समान होना आवश्यक नहीं है। बस ये दोनों बेसिक डिफरेंस है, ये दोनों डिफरेंस मैंने यहां पर क्लियर किया आपको कि दो चीजें हमें याद रखनी है। पहली चीज देखो, सर्वांगसम के बारे में मैं पहले बताता हूं कि दोनों में क्या होगा, आकार समान होगा। आकार समान होने का मतलब क्या, शेप समान होगा। अगर किसी वृत्त की बात हो रही होगी तो वृत्त ही रहेगा। दूसरा एक, अगर हमारे पास कोई वर्ग है तो वर्ग रहेगा, आयत है तो आयत रहेगा। अगर वर्ग है, मान लो वर्ग की भुजा चार सेंटीमीटर की है और दूसरे वर्ग के साथ उसको हम सर्वांगसम देख रहे हैं कि एक वर्ग है और दूसरा वर्ग है, मान लो एक वर्ग हमने बनाया ये, ठीक, इसकी भुजा हमारे पास दो सेंटीमीटर की है और प्रत्येक भुजा बराबर होगी, मतलब ये भी दो सेंटीमीटर की, ये भी, ये भी दो सेंटीमीटर की। तो अगर ये सर्वांगसम होगा दूसरे वर्ग के तो वो भी क्या होगी, इसकी भी प्रत्येक भुजा कैसी होगी, दो सेंटीमीटर की, ये भी दो सेंटीमीटर की, ये भी दो सेंटीमीटर की, ये भी दो, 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 सब दो सेंटीमीटर की भुजाएं होंगी। अगर प्रत्येक भुजा का शेप और उसका मेजरमेंट दोनों समान है तो वो सर्वांगसम आकृतियां होती हैं। परंतु अगर शेप तो समान है, मतलब कि ये वर्ग है, ये भी वर्ग है, ये भी वर्ग है, ये भी वर्ग है, परंतु यहां पर हमें दिख रहा है कि भुजाएं प्रत्येक की अलग-अलग मेजरमेंट की हैं, अलग-अलग सेंटीमीटर या मीटर की हैं, तो वो समरूप आकृतियां आएंगी। और हमें जो इस लेक्चर में जो बात करनी है या इस चैप्टर में जो बात करनी है वो बेसिकली हमें बात करनी है समरूप आकृतियों के बारे में ही हम ज्यादा चर्चा करेंगे, उन्हीं पर आधारित हम क्वेश्चन करने वाले हैं। जैसे कि वृत्त है तो ये अलग त्रिज्या का, ये अलग त्रिज्या का, ये अलग त्रिज्या का। अब ये यहां पर हमें दिख रहा है कि त्रिभुज है, यहां पर एक ये त्रिभुज है, एक ये त्रिभुज है, एक त्रिभुज है। यहां पर इनकी भुजाएं तो समान है, लेकिन दिख रहा है कि भुजाओं की जो लंबाइयां है, मतलब भुजाओं का अनुपात यहां पर समान होगा कि त्रिभुज की भुजाओं का अनुपात समान है, किंतु यहां पर क्या होगा, लेकिन भुजाओं में अगर हम यहां पर त्रिभुज की बात करें तो सारी भुजाएं अलग-अलग लंबाइयों की होंगी। मान लो ये दो है तो ये चार होगी, फिर यहां पर दो है, फिर यहां पर एक, मान लो इस प्रकार की जहां पर भुजाओं का अनुपात समान हो रहा होगा, ना कि उनकी एकदम मेजरमेंट भी समान होगा। जब मेजरमेंट और भुजाओं का माप जो आकार है दोनों चीजें समान होगी तो सर्वांगसम है। केवल हमारे पास अगर वहां पर आकार समान है तो वो समरूप आकृति है। एक बेसिक डिफरेंस और यहां पर क्लियर कर सकते हैं, सिक्स पॉइंट वन यहीं से फिनिश हो जाएगी, बस इतना ही है और कुछ नहीं है। एक बेसिक डिफरेंस ये कर सकते हैं, जैसे आप फोन लिए, मान लो फोन में आपने कोई फोटो खींची, आप फोटो को उसी फोटो सेम फोटो को अगर आप जूम करेंगे तो फोटो थोड़ी सी बड़ी हो जाएगी, लेकिन उसका क्या होगा, आकार तो दिख रहा है, शेप जो रहेगा वही रहेगा। मान लो आपने वर्ग की फोटो खींची, इस वर्ग की, ठीक, इस वर्ग की फोटो खींची तो वर्ग को आप जूम भी करेंगे तो भी वो वर्ग ही रहेगा, लेकिन उसकी भुजाओं के आकार में क्या होगा, भुजाओं में जो होगा, मेजरमेंट में जो परिवर्तन आएगा वो समान अनुपात में आएगा। जैसे आप जूम करोगे एकदम समान परिवर्तन चला जाएगा। तो आप जैसे ही उसको जूम करोगे तो एक प्रकार से जूम करने वाली जो भुजा थी, जो हमारे पास फोटो हुई और जो आपने फोटो क्लिक की थी, दोनों आकृतियां जो होंगी वो समरूप आकृतियों में आएगी, क्योंकि हमें दिख रहा होगा कि उनका आकार समान है। जो वर्ग की फोटो खींची थी हमने और उसको हमने जूम किया फोटो को, तो वो वर्ग ही रहा, लेकिन उसकी भुजाओं में समान रूप से परिवर्तन आ गया। मतलब अगर ये दो सेंटीमीटर की थी और आपने, आपने क्या किया, आपने जब उसको जूम किया तो चार सेंटीमीटर की हो गई, तो दो सेंटीमीटर का प्रत्येक भुजा में परिवर्तन आ गया।
तो उससे अनुपात तो भुजाओं का समान रहा, परंतु क्या हो गया, आकार जो हमारे पास रहा वो भी समान रहा। तो यहां से हम कह सकते हैं कि वो आकृतियां कैसी होंगी, वो हमारे पास समरूप आकृति होंगी। तो इस प्रकार से हम पहचान सकते हैं कि समरूप आकृतियां कौन सी होती हैं और सर्वांगसम आकृतियां कौन सी होती हैं। ठीक है, अब इसमें दो चीजें और हैं, मैंने यहां पे लिख रखी हैं दोनों चीजें। पहली चीज क्या है कि सभी सर्वांगसम आकृतियां जो होती हैं वो समरूप होती हैं। जैसे कि अगर हमने कोई वर्ग बनाया था, दो सेंटीमीटर की भुजा थी, दूसरे वाले की भी दो सेंटीमीटर की भुजा थी, तो वो जो सर्वांगसम होंगे वो समरूप तो होंगे ही, वो तो कंफर्म है। लेकिन ये कोई बात आवश्यक नहीं है कि अगर वो समरूप आकृति है तो सर्वांगसम हो। जैसे कि ये समरूप आकृतियां तो हैं सारी, वन टू आप ये देख रहे हो दोनों समरूप आकृतियां, परंतु इसमें आप अगर देखो तो ये सर्वांगसम नहीं है, क्योंकि इनके आकार तो सर समान है, ये चारों वर्ग है, ये चारों वर्ग है, लेकिन इनकी भुजाओं के जो माप है, जो अमाप है, वो बराबर नहीं है। यहां पे भुजा की माप अलग है, यहां पे अलग है, यहां पे अलग है, यहां पे अलग है, यहां पर त्रिज्या अलग है, यहां पे त्रिज्या अलग है, यहां पे त्रिज्या अलग है, यहां पे अलग है। तो ये समरूप में तो आ जाएंगी सर, लेकिन इनकी जो हमारे पास अमाप है वो समान नहीं है, जबकि समरूपता सर्वांगसमता में समान हमारे पास माप भी समान होना चाहिए, यहां पर माप समान नहीं है, अतः ये सर्वांगसम नहीं होंगी। तो दो चीजें हमें यहां पर याद रखनी है। पहला पॉइंट तो ये कि सारी सर्वांगसम आकृतियां समरूप होती हैं, परंतु सभी समरूप आकृतियां कोई जरूरी नहीं है कि वो सर्वांगसम हो। ठीक है, दूसरा बेहद इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पर अगर देखो, सेकंड पॉइंट जो हमने लिख रखा है ये वाला, इसमें क्या लिखा है कि भुजाओं के समान संख्या वाले दो बहुभुज समरूप होते हैं। मतलब बहुभुज की बात की गई, बहुभुज मतलब कि त्रिभुज के अलावा, चैप्टर का नाम जरूर त्रिभुज है, लेकिन त्रिभुज के अलावा और भी जो हमारे पास बहुभुज है, जैसे कि चतुर्भुज है, अगर हमारे पास पंचभुज है, षष्ठभुज है, कोई भी अन्य बहुभुज है, तो उसमें क्या होने वाला, उसमें समरूप दो बहुभुज कब होते हैं, उसकी दो कंडीशन दे रखी है। कौन कौन सी? पहली कंडीशन है कि उनके सभी संगत कोण बराबर हो। पहली कंडीशन ये है कि सारे संगत कोण बराबर होने चाहिए। जैसे कि यहां पर मैंने चतुर्भुज एग्जाम्पल में लिया हुआ है, तो इसके जो संगत कोण होंगे वो सारे बराबर होंगे। जैसे संगत कोण का मतलब करस्पॉन्डिंग एंगल जो हमारे पास होते हैं, जैसे ये कोण जो होगा वो इस कोण के बराबर होगा, कोण ए कोण पी के बराबर होगा, कोण बी जो होगा वो कोण क्यू के बराबर होगा, ठीक, कोण डी जो होगा वो कोण एस के बराबर होगा, कोण सी जो होगा वो हमारे पास कोण आर के बराबर होगा। पहली चीज ये, कोई भी दो बहुभुज है तो उनके सारे संगत कोण क्या होंगे, बराबर होंगे। दूसरी चीज, संगत उनकी सभी संगत कोण बराबर होंगे, उनकी सभी संगत भुजाओं के एक ही अनुपात या समानुपात हो। मतलब कि जो भुजाओं के अनुपात होंगे वो समानुपात होंगे। मतलब कि देखो, जैसे कि 1.6 सेंटीमीटर है, अगर 1.6 में या 16 मान लो, 16 में 2 से गुणा करो तो 32 मिल जाएगा, तो 3.2 संगत भुजाएं होंगी ये बराबर होंगी, इनके अनुपात, मतलब कि इसमें 2 से गुणा तो करो तो ये मिल जाएगी, ढाई में 2 से गुणा करो 5 मिल जाएगा, 2 में 2 से गुणा करो 4 मिल जाएगा, डेढ़ में 2 से गुणा करो 3 मिल जाएगा। मतलब इसको अगर देखो तो इस फोटो को हमने क्या किया है, 2x जूम किया है, सब में दो दो से गुणा किया, इसमें भी 2 से, इसमें भी 2 से, इसमें 2 से, इसमें भी 2 से, सभी में 2 से गुणा कर दिया तो ये आकृति हमें प्राप्त हो गई। मतलब ये आकृति इस आकृति की क्या है, समरूप है। क्या दो चीजें होंगी, सभी संगत कोण बराबर होंगे, जो भी संगत कोण है बराबर होंगे, पर भुजाओं का अनुपात भी बराबर होगा जो संगत भुजाएं होंगी। अनुपात का मतलब क्या है, जैसे कि डीए भुजा का अनुपात एसपी भुजा के बराबर होगा। एक दशमलव छह बटे तीन दशमलव दो करेंगे तो एक बटे दो आएगा। डीसी भुजा एस आर भुजा के दो दशमलव पांच बटे पांच करेंगे तो भी एक बटे दो आएगा। इस भुजा को इस भुजा के अनुपात करेंगे तो भी एक बटे दो, इसको इसके करेंगे, इसको इसके करेंगे तो भी एक बटे दो। यहां पर भुजाओं का जो अनुपात है वो सभी जगह एक बटे दो है, मतलब कि आकृति जो होगी वो समरूप होगी। तो दो चीजें हमें चेक करनी होती है समरूप चीजों में कि एक तो आकृति में सभी का शेप बराबर होना चाहिए। शेप मतलब कि ये चतुर्भुज है तो ये भी चतुर्भुज ही होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि चतुर्भुज की हम त्रिभुज से तुलना कर रहे हैं। तो पहली चीज तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जो हमारे पास आकार होगा वो समान होना चाहिए। मतलब कि ये बात हो गई कि अगर चतुर्भुज है तो चतुर्भुज के साथ तुलना हो रही होगी। दूसरी बात हमारे पास पता है कि सभी संगत कोण क्या होंगे, बराबर होंगे। संगत कोण तो हमारे पास सारी बराबर है, और संगत भुजाओं का अनुपात जो रहता है वो हमारे पास कैसा रहता है, संगत भुजाओं का अनुपात जो होगा वो समानुपात होगा, बराबर होगा। यही सारी चीजें हमें 6.1 में दी गई हैं। आप पूरी एक्सरसाइज आराम से सॉल्व कर सकते हो, बस यही दो तीन चार पॉइंट आपको याद रखने हैं। ये मैंने एक फिगर एक्सप्लेन कर दिया, इसी के अकॉर्डिंग सारे क्वेश्चन वहां पर दिए गए और कुछ नहीं दिया गया। <coughs> सॉरी, ठीक है, यहां तक बात सभी को क्लियर हो गई कि क्या है सर्वांगसम आकृति, क्या है समरूप आकृति और समरूप होने की क्या शर्त है। ये दो शर्तें लिखी हैं, छोटी सी शर्तें, याद रखना है कि सभी सर्वांगसम आकृति समरूप होती है, परंतु सभी समरूप सर्वांगसम नहीं होंगी। आपको पता होगा कि सारे वृत्त जो होते हैं वो कैसे होते हैं, समरूप होते हैं। कोई भी त्रिज्या का वृत्त हो समरूप होगा, आकार समान होगा, कोई दिक्कत नहीं। सारे वर्ग समरूप होंगे कह सकते हो, सारे समबाहु त्रिभुज आप कह सकते हो समरूप होंगे। तो ये सारी चीजें कैसे हो जाएंगे, समरूप आकृतियों में आ जाएंगे। आप आराम से अब इन सब चीजों को पहचान सकते हो। ठीक, ये बात हो गई हमारे पास 6.1 की। अब चलते हैं 6.2 की ओर। बस 6.1 इतनी बड़ी है और कुछ नहीं, यहीं से जो क्वेश्चन आएगा वो हमेशा एक मार्क्स का ही आएगा, दो मार्क्स का भी नहीं बनता है, एक मार्क्स का ही क्वेश्चन यहां से बनता है और इसी बहुविकल्पीय पर आधारित क्वेश्चन होते हैं। चलते हैं 6.2 की ओर। 6.2 में सबसे इंपॉर्टेंट चीज थेल्स प्रमेय, पहली चीज प्रमेय हमें दी गई है 6.2 में। क्या कहती है ये प्रमेय, समझते हैं, इंपॉर्टेंट बेसिक से समझते हैं, आराम से समझेंगे। 6.2 में जो ये हमें प्रमेय दी गई है, पहली थेल्स प्रमेय जिसे कहते हैं या आधारभूत समानुपातिक प्रमेय भी इसे बोलते हैं, कहता है एक त्रिभुज की एक भुजा पे समांतर खींची गई रेखा अन्य दो भुजाओं को जिन्हें दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती है, वे बिंदु भुजाओं को समान अनुपात में विभाजित करते हैं। मैं एक इसका रफ डायग्राम बनाता हूं, उससे समझा देता हूं। कहना क्या चाहता है, ये कथन क्या कहना चाहता है कि अगर कोई त्रिभुज है, कैसा भी हो सकता है त्रिभुज, मैंने ये मान लो सीधा बनाया, वो ऐसा भी हो सकता है कि ऐसा है, ठीक, टेढ़ा मेढ़ा कैसा भी हो सकता है, उसके लिए परेशान ना होना। तीन भुजाओं से घिरी आकृति त्रिभुज है, ये आपको पता ही है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आपको पता है कि एक त्रिभुज है, ठीक, एक त्रिभुज हमने मान लिया कि ये त्रिभुज है, ये मान लिया त्रिभुज है ए बी सी।
क्या कहता है त्रिभुज? यह कहता है कि अगर एक त्रिभुज की एक भुजा के समांतर कोई एक अन्य रेखा खींची, एक त्रिभुज ये मान लो है, इसमें बीसी के समांतर हमने एक रेखा खींची, ये मान लो हमने रेखा एक खींच दी, ये यहां पर बिंदु डी और यहां पर ई पर क्या करती है, दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती है। तो ये कहता है कि अगर हमने इस बीसी के समांतर एक दूसरी भुजा डीई खींची, तो ये कहता है कि इन अन्य दो भुजाओं का जो अनुपात होगा, कौन सा अनुपात, एडी बटे ये एडी बटे डीबी जो होगा वो बराबर होगा एई बटे ईसी के, एई बटे ईसी के। बस यही ये कहता है हमारे पास कि अगर यदि क्या है, यदि हमारे पास ये बीसी जो है वो समांतर है ये डीई के, ये बात हमें ये रचना में करना है। हमने रचना में क्या किया कि एक त्रिभुज लिया, इस त्रिभुज के समांतर एक रेखा खींच दी डीई। डीई क्या है, दो बिंदु हैं जो इस रेख इस त्रिभुज को क्या कर रहे हैं, इन दोनों रेखाओं को डी और ई बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करते हैं। तो एडी बटे डीबी जो होगा वो एई बटे एसी के, अरे ईसी के बराबर होगा। यही थेल्स प्रमेय बताती है। बस इतना ही थेल्स प्रमेय का स्टेटमेंट है। इसी थेल्स प्रमेय का ही आधारित, इसी पर प्रमेय पर आधारित बहुत सारे क्वेश्चन हमें सॉल्व करने हैं। जैसा कि अब यहां पर मैं लिख देता हूं इसका कथन क्या कहता है कि जैसे कि एक त्रिभुज ए बी सी है हमारे पास, इस बीसी के समांतर एक भुजा हमने डीई खींची, यदि क्या कहता है, यदि बीसी जो है वो समांतर है किसके, डीई के, ठीक, यदि बीसी जो है वो समांतर है डीई के, तो क्या होगा, जो एडी बटे जो एडी बटे डीबी होगा वो बराबर होगा एई बटे ईसी के, किसके, एई बटे ईसी के। बस यही है थेल्स प्रमेय का स्टेटमेंट। मैं इसका प्रूव नहीं करा रहा हूं अभी, सिर्फ स्टेटमेंट लिख रहा हूं और इस पर डायरेक्ट क्वेश्चन की ही प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि इस पर क्या होता है, इन एक्सरसाइजेस में होता क्या है कि हम क्वेश्चन प्रैक्टिस कम करते हैं, इसके चक्कर में हम क्वेश्चन ज्यादा गलत करके आते हैं। बाकी मैं क्वेश्चन प्रैक्टिस डायरेक्टली स्टार्ट करूंगा, इसी प्रमेय पर आधारित जो क्वेश्चंस बनते हैं उन्हीं की मैं चर्चा करूंगा। प्रमेय मैंने आपको समझा दी है कि प्रमेय कहती क्या है कि किसी त्रिभुज के में अगर किसी एक भुजा के समांतर हमने कोई दूसरी भुजा खींची है तो ये अन्य दो भुजाएं जो बची हैं इनमें जो ये एडी और डीबी का अनुपात होगा, जहां पे प्रतिच्छेद कर रहे हैं, ये एई और बीसी का अनुपात है, ये बराबर होने वाला है। बस यही थेल्स प्रमेय कहना चाहती है, यही कथन यहां पर ऊपर लिखा है। ये बात सबको समझ में आ गई। थेल्स प्रमेय का विलोम क्या कहती है कि अगर ये दिया गया है तो ये समांतर होगी। थेल्स प्रमेय कहती है ये समांतर है तो ये अनुपात बराबर होगा, और इसका विलोम बस इसका उल्टा कहता है कि ये अनुपात अगर दिया गया है तो ये समांतर होगी। यही थेल्स प्रमेय का विलोम कहती है कि यदि एक रेखा किसी त्रिभुज की दो भुजाओं के एक ही अनुपात में विभाजित करे, यही एक ही अनुपात में ये विभाजित करे तो ये तीसरी भुजा के समांतर होगी। मतलब यह है कि यहां पर यह कह रहा है कि यदि यही सेम अगर हम त्रिभुज ले लें जो हमने पीछे अभी लिया, ये A B C D E, ये कहता है यदि, क्या कहता है, ए डी बटे बी सी, यदि ए डी बटे D C D B, A D बटे डी बी बराबर है ए ई बटे ई सी के, तो जो ये डी ई और बी सी है ये समांतर होंगे, तो बी सी जो होगा वो समांतर होगा किसके, डी ई के। ये कहता है थेल्स प्रमेय का विलोम। बस यही दोनों प्रमेय हैं 6.2 पर, जिस पर सारे क्वेश्चन हमें यहां पर दिए गए हैं। सारे क्वेश्चन हमें इसी पर दिए गए हैं कि थेल्स प्रमेय में हमारी ये कहती है कि अगर ये दोनों भुजाएं समांतर हैं तो इनके अनुपात बराबर होंगे, जो एक ही अनुपात में विभाजित करती हैं। और थेल्स प्रमेय का विलोम ये कहती है कि अगर ये अनुपात बराबर है तो ये भुजाएं समांतर होगी। इन्हीं पर हमें क्वेश्चंस की चर्चा करनी। अब किस प्रकार के इन दोनों प्रमेय पर क्वेश्चन बनते हैं, ये 6.1 प्रमेय है, ये 6.2 प्रमेय है, इन पर जो क्वेश्चंस बनते हैं अब उनकी मैं चर्चा स्टार्ट करता हूं कि कैसे क्वेश्चन बनते हैं। 6.2 के जो क्वेश्चन है बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं एक एक करके प्रॉपर क्वेश्चंस लिखूंगा, जैसे आपको एग्जाम में करके आना है सेम उसी पैटर्न पर आप एग्जाम में भी लिखोगे। कैसे, देखो जैसे कि मैंने एक क्वेश्चन लिया यहाँ पर, समलंब का क्वेश्चन है। यहाँ पर क्या कह रहा है क्वेश्चन, देखो पढ़ो, कह रहा है ए बी सी डी एक समलंब है, मैंने फिगर भी इसका बना रखा है, दिया गया था बुक में ही दिया रखा है, ncert के ही क्वेश्चन है, जिसमें ए बी डी सी समांतर है, ए बी समांतर है डी सी के, ये ए बी जो है समांतर है डी सी के, ठीक है। असमांतर भुजाओं ए डी और बी सी क्रमशः बिंदु ई और एफ पे इस प्रकार स्थित है कि ई एफ भुजा ए बी के समांतर है। कह रहा असमांतर भुजाएं जो हैं ये ए डी और बी सी, समलंब में आपको पता है कि कोई दो भुजाएं समांतर होनी चाहिए, समांतर कौन सी दो भुजाएं, ये दोनों समांतर हैं, बाद ही बाद जो बची हुई दो भुजाएं होती वो असमांतर भुजाएं होती। तो ए डी और बी सी भुजाओं पर दो बिंदु कौन से हैं, ई और एफ है हमारे पास। कह रहा है ई और एफ इस प्रकार स्थित है कि ई एफ जो है ये ए बी के समांतर है, ठीक। तो कह रहा है दर्शाइए ए ई बटे ई डी बराबर है बी एफ बटे एफ सी के, ए ई बटे ई डी जो है वो बी एफ बटे बी एफ बटे एफ सी के बराबर है, यहां पर यह हमें सिद्ध करना है। अब देखो सबसे पहली चीज, जब क्वेश्चन आएगा त्रिभुज का जब भी, तो सबसे पहले आप क्या देखोगे कि जब भी कंडीशन कोई समांतर की दी जाए, अनुपात पूछ रहा है, तो थेल्स प्रमेय का उपयोग करना है। क्योंकि देखो हमने थेल्स प्रमेय क्या पढ़ा है कि चीज समांतर हमें दी जाती है तो ये ऐसा होता है, तो अनुपात बराबर होता है। तो जब चीज समांतर दी गई है, कोई भुजा समांतर दी गई है और किसी अनुपात की बात करेगा तो आप कैसा, किसका उपयोग करेंगे, इसी थेल्स प्रमेय का ही उपयोग करना है।
और जब हमें अनुपात बराबर दिया जाए और कह दे कि इसे समांतर प्रूफ करो तो थेल्स प्रमेय का कहीं ना कहीं विलोम लग रहा होगा। दोनों के क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे, दोनों की प्रैक्टिस इतनी कर लेंगे कि उन क्वेश्चंस को आप गलत नहीं करेंगे, ये गारंटी है कि जब चीज समांतर दी गई हो और हमें अनुपात प्रूफ करना हो। लेकिन हम बात करते हैं हमेशा त्रिभुज में थेल्स प्रमेय, थेल्स प्रमेय लगती कहां है? त्रिभुज में। सर यहां तो समलंब दिया गया है, चतुर्भुज है, तो चतुर्भुज में कैसे त्रिभुज लगाएंगे, त्रिभुज का यूज कर सकते हैं, थेल्स प्रमेय का कैसे उपयोग कर सकते हैं? तो उसके लिए हमें करनी होती है रचना। जब भी इस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे, जैसे प्रमेय भी करते हो, जैसे प्रमेय भी सिद्ध करते हो, वैसे इस प्रकार के क्वेश्चन जब भी कर आओगे तो चार चीजें आपको करनी होंगी। पहली चीज कि क्या लिखोगे, सबसे पहले क्या दिया है, प्रॉपर सोल्यूशन बता रहा हूं जैसे आपको एग्जाम में लिखना है, सेम इसी पैटर्न पे लिखना है। पहली चीज क्या दिया है, दूसरी चीज क्या सिद्ध करना है, सिद्ध करना है, तीसरी चीज रचना, कुछ ना कुछ कभी-कभी रचना भी करनी पड़ती है, अपनी ओर से कुछ ना कुछ रचना करनी होती है। और जो ये प्रमेय है इनमें सब में आपको याद रखना है कि जो भी प्रमेय प्रूव करने वाली है तो इसमें आपको सब में याद रखना है कि हमें क्या रचना करनी है, वो हमें याद रखनी पड़ेंगे और उसका कोई ऑप्शन नहीं है। और चौथी चीज हमें पता है उपपत्ति, उपपत्ति मतलब कि प्रूफ। ठीक, चार चीजें हमें करनी है, दिया क्या है, सिद्ध क्या करना है, और रचना और उपपत्ति। तीन चीजें यही जब करोगे तो एक पेज भर जाएगा, उपपत्ति में एक पेज भर जाएगा। लॉन्ग क्वेश्चन आता है अक्सर, मैं प्रॉपर एक क्वेश्चन ये विधिवत लिखता हूं जैसे आपको एग्जाम में लिखना है। मैं स्टार्ट कर रहा हूं इस क्वेश्चन को। सबसे पहले चीज, ठीक, कैसे करना है, पहले आप क्या हेडिंग डालोगे, हल में लिखोगे दिया है, क्या दिया है वो लिखते हैं। दिया स्टार्टिंग की लाइन में ही दिया है कि ए बी सी डी एक सबलंब है, ये तो दिया ही है। इसमें दिया है कि ए बी जो है वो डी सी के समांतर है। ठीक, क्या दिया है, ए बी समांतर है डी सी के, यही तो दिया है कि ये जो ए बी भुजा है ये समांतर है डी सी के। ठीक, कह रहा है असमांतर भुजाओं ए डी और बी सी क्रमशः बिंदु ई और एफ पर स्थित है। ये ई और एफ पर काटते हैं और एक तरीके से यह भी दे रखा है कि ई एफ भुजा जो है वो ए बी के समांतर है, और यह भी दे रखा है तथा ई एफ जो है वो समांतर है किसके, ए बी भुजा के। अब एक चीज बताओ, छोटी सी चीज समझो, ये भुजा इसके समांतर है, ये भुजा इसके समांतर है, क्या तीनों आपस में समांतर नहीं है? इसने कहा कि A B D B D C के समांतर है, ए बी ई एफ के समांतर है, तो ये तीनों आपस में समांतर हो गई ना। तो अतः हम नीचे यहां पे लिख लेंगे अतः कि ये तीनों आपस में समांतर हैं, कि ए बी जो है वो समांतर है डी सी के, समांतर है ई एफ के। ठीक, ये तीनों आपस में कैसी है, समांतर। ये तो हमें क्वेश्चन में इतना दिया था उसने बाय डिफॉल्ट। अब आगे क्या लिखोगे, सिद्ध क्या करना है, हमें सिद्ध करना है, जो सिद्ध करना है वो सेकेंड स्टेप।
सिद्ध करना है कि ए ई बटे जो ईडी है वो बराबर है बी एफ बटे एफ सी के। ये हमें सिद्ध करना है, क्वेश्चन में दिया है कि दर्शाइए कि ये वही लिख दो, सिद्ध करना है, ठीक। डायरेक्ट हो गई दूसरी लाइन। तीसरी लाइन हम चलते हैं रचना की ओर। क्या इस क्वेश्चन में हमें रचना करनी है? रचना हमें यह करनी है, देखो एक बात समझो, हम थेल्स प्रमेय लगाते हैं त्रिभुज में, पर यहां पर है चतुर्भुज, तो आपको क्या करना है, कैसे भी एक ऐसी रचना करनी है जिससे ये त्रिभुज में कन्वर्ट हो और हम थेल्स प्रमेय का उपयोग कर पाए। आप क्या करोगे, आप एक चीज करोगे सिंपल, यहां पर आप क्या करने वाले हो, सिर्फ हम इस ए से इस सी को मिलाने वाले हैं। इस ए से सी को जहां पे मिलाया, मान लिया इस बिंदु पी पर ये ई एफ को प्रतिच्छेद करती, इसको नाम हमने बिंदु पी दे दिया, कुछ भी दे सकते हो, क्यू टी आर कुछ भी दे दो, कोई दिक्कत नहीं है। आप ए से सी को मिला लो तो ये एक त्रिभुज बन जाएगा। चाहे आप बी से डी को मिला लो, इसको ना छोड़ के एक ही मिलाना है, बी से आप डी को मिला लोगे तो ये बी डी सी एक त्रिभुज बन जाएगा। बस इन्हीं दो त्रिभुज का उपयोग करके हम आराम से थेल्स प्रमेय लगा सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि ए डी सी जब ये त्रिभुज लेंगे हम तो ये भुजा और ये भुजा आपस में कैसी हो जाएगी, समांतर हो जाएगी, क्योंकि पता है ये बिंदु पी कहाँ है, ई एफ भुजा पर स्थित है, और ई एफ पहले से इसके भी समांतर है और इसके भी समांतर है, तो ये ई पी जो होगा वो भी इसके क्या हो जाएगी, समांतर हो जाएगी, सीधी सी बात ये। तो यहां पर आराम से हम थेल्स प्रमेय लगा सकते हैं। आपने क्या रचना की, सिर्फ की ए से सी को मिलाया, बस यही रचना में लिख दो, जो किया तुमने वो लिख दो, आप अपनी भाषा में लिखो, कोई जरूरी नहीं यहां पे याद रखो जो ऐसा मैंने लिखा था वैसे लिखो। आपने क्या किया, बिंदु ए से बिंदु सी को मिलाया जो ई एफ को बिंदु पी पर प्रतिच्छेद करती है, या ई बिंदु पी पर मिलती है, या आप इस प्रकार, या ई एफ पे इस प्रकार है जो, या फिर कुछ भी आप अपनी भाषा में जो भी लिख सकते हो, बस लिखना वही है जो आपने किया है, कुछ और नहीं। देखो मैं लिखता हूं, मैंने यहां पर लिखा, क्या लिखा, ए को सी से मिलाया, ठीक, ए को सी से मिलाया जो ई एफ को, जो ई एफ को बिंदु पी पर प्रतिच्छेद करती है, पी पर प्रतिच्छेद करती है। जो आपने किया है वो लिख दो, ठीक। बिंदु पी पर क्या करती है, प्रतिच्छेद करती है। अब आपको यह भी यहां से पता चल गया, जब जैसे ही आपने ए को सी से मिलाया, जैसे ही वो बिंदु पी पर प्रतिच्छेद करती है, आपको यहां से यह भी पता चल गया कि डीसी जो है वो समांतर है ईपी के। ये भी बात आपको स्पष्ट हो रही है यहां से कि डीसी जो है वो समांतर है ईपी के। अब सीधे हम क्या करते हैं, उत्पत्ति पे चलते हैं, उत्पत्ति पे ही बात करेंगे, उससे आगे आराम से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। हम सीधे डालते हैं अगली हेडिंग, ये तो एक पेज हो गया, अगली हेडिंग हम डालते हैं उपपत्ति, प्रूफ करते हैं।
उपपत्ति। उपपत्ति में क्या करेंगे, सबसे पहले हम त्रिभुज लेते हैं, यही ए डी सी लिखते हैं, त्रिभुज ए डी सी में। आप त्रिभुज ए डी सी में देखो, अगर ए डी सी में देखो तो ये ई पी जो है वो समांतर है डी सी के। यहां से आप लिखोगे ई पी जो है वो समांतर है डी सी के, ठीक, ई पी समांतर है डी सी के। अब आपको पता है कोई दो भुजाएं अगर ये समांतर हैं तो आप थेल्स प्रमेय लगा सकते हो, लिखोगे थेल्स प्रमेय से, थेल्स प्रमेय से, थेल्स प्रमेय से आप क्या जानते हो कि सर अगर ये दो भुजाएं समांतर हैं तो ए ई बटे ई डी, ए ई बटे ई डी बराबर होगा किसके, ए पी पी सी के, ए पी और पी सी के। इसको समीकरण एक हमने दे दिया। हमें प्रूफ क्या करना है, ए ई बटे ई डी, एक साइड तो हम ले आए ए ई बटे ई डी, दूसरी क्या लाना है, लाना है इस तरफ लाना है बी एफ बटे एफ सी, दूसरी साइड हमें और कुछ लाना है। अभी एक साइड तो हम ले आए, लेफ्ट हैंड साइड तो आ गई, राइट हैंड साइड कैसे आएगी, राइट हैंड साइड ऐसे ही आएगी। देखो एक त्रिभुज और देखो ध्यान से, मैं बनाता हूं इसी के ऊपर, आपको ये त्रिभुज दिख रहा है, ये त्रिभुज, ये त्रिभुज दिख रहा है, थोड़ा उल्टा है, कोई जरूरी नहीं त्रिभुज मैंने बताया कैसा भी हो सकता है, ये तो आपको स्पष्ट सीधा दिख रहा है, लेकिन एक त्रिभुज ये भी तो है, कोई जरूरी नहीं भाई थेल्स प्रमेय ऐसे ही त्रिभुज में लगेगी, वो कैसा भी त्रिभुज हो सकता है, वो कैसा भी त्रिभुज हो सकता है, वो ऐसा भी हो सकता है कि ऐसा है फिर ये दो भुजाएं समांतर हैं, या वो ऐसा है और फिर दो भुजाएं ये समांतर हैं, ठीक, वो कैसा भी रूप में हो सकता है, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं, बस ये भुजा ये भुजा के समांतर है, ये भुजा ये समांतर है, तो ये इसके बराबर होगा, ये अनुपात इसके बराबर, ये इसके बराबर होगा, ये इसके, ये आपस में भी तो पलट सकता है। ये चीज अगर देखो तो आप ये भी तो कह सकते हो कि डीबी जो है वो एडी के और ये ईसी जो है वो एई, मतलब ये आपस में पलट दिया, ये आपस में पलट दिया तो भी अनुपात बराबर रहेगा, इधर पलट दो लेफ्ट में भी राइट में भी तो भी अनुपात बराबर होगा। तो अनुपात बराबर होना चाहिए, बाकी हमें कोई दिक्कत नहीं है कि वो किस तरफ से लिखा हुआ है। अब यहां पर क्या है, इस अगर त्रिभुज की बात करें दूसरे त्रिभुज में, ठीक है, ए ई, मैं इसको मेट देता हूं यार, क्या करना है, ये आपको दिख ही रहा है, रचना तो एक ही की है हमने, इसको हटा ही दो।
ठीक, चलते हैं। अब हम कौन सा त्रिभुज ले लेते हैं, ये ए बी सी में लिखते हैं, यहीं पे आगे लिखो त्रिभुज ए बी सी में। अब ए बी सी में कौन से समांतर है, अब आपको पता है कि ये बिंदु पी लिया था, ये पी एफ जो है, ये बिंदु हमने पी लिया था, ये पी एफ जो है हमारे पास वो हम कह सकते हैं कि पी एफ जो है वो ए बी के समांतर है, तो यहां पर लिख देते हैं पी एफ समांतर है ई एफ के, पी एफ समांतर है ए बी के, ए बी। ये क्या था, ई पी हमारा है, ई पी हमारे पास जो था वो बराबर था डी सी के। ठीक, अब इसमें भी थेल्स प्रमेय लग जाएगी, सेम लैंग्वेज चलेगी थेल्स प्रमेय से, थेल्स प्रमेय से, थेल्स प्रमेय से अब हम क्या कह सकते हैं कि ये जो एपी बटे पीसी है, एपी बटे पीसी वो बराबर है, कहां पे था, एपी बटे पीसी हमारे पास बराबर है किसके, बीएफ बटे एफसी के, तो लिख दो बीएफ बटे एफसी के। ठीक, यही त्रिभुज तो हमने लिया था, ये त्रिभुज था हमारे पास, ये भुजाएं समांतर थी, तो ये अनुपात बराबर होगा इस अनुपात के, कोई दिक्कत नहीं, उसको हम पलट के लिख सकते हैं। तो ये अनुपात अगर बराबर है, इसको हमने समीकरण दो दे दिया। अब एपी बटे पीसी का जो मान है, एपी बटे पीसी का मान क्या है, बीएफ बटे एफसी, समीकरण एक में रख दो, प्रूव हो जाएगा समीकरण एक से। आसान क्वेश्चन है, बस स्टेप बाय स्टेप चलना है, हम क्वेश्चन आराम से सॉल्व कर लेंगे, आंसर आ गया। समीकरण एक से हमें पता है कि ये तो बराबर है ए ई बटे ई डी बराबर है एपी बटे पीसी की जगह हमने क्या रख दिया, बीएफ बटे एफसी, बीएफ बटे एफसी, बस प्रूव हो गया। यही तो सिद्ध करना था, प्रूव हो गया भाई, यही सिद्ध करना था। देखो, देख लो एक बार आराम से, जो हमें क्वेश्चन करना है, जो मैंने ये क्वेश्चन लिखा हुआ है, सेम पैटर्न से आपको एग्जाम में लिखना है। आप पहले लिखेंगे क्या दिया है, क्या सिद्ध करना है और आपने क्या रचना की। जो भी आपने रचना की है वो आप अपनी लैंग्वेज में लिखो। ए से सी को मिलाया, बिंदु पी पर प्रतिच्छेद करती है। ए को सी से इस प्रकार मिलाया कि जो ई एफ पर बिंदु पी पर मिलती है, जिस प्रकार ई पी जो है वो समांतर है डी सी के। आप कोई भी भाषा में आपने लिख सकते हो, कोई दिक्कत की दिक्कत नहीं है। ठीक, आराम से आप लिखिए। फिर उसके बाद आप चलिए उत्पत्ति पे। उत्पत्ति में आपको पता कि हमें समांतर और उसकी पर बात कर रहा है, अनुपात की थेल्स प्रमेय का उपयोग आप उपयोग करिए। हमने दो बार लगाई क्योंकि दो त्रिभुज बन रहे थे, यहां से दो त्रिभुज बने, दोनों में थेल्स प्रमेय लगाई, क्वेश्चन आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर सभी को? चले आगे और क्वेश्चन करते हैं थेल्स प्रमेय पर। अभी काफी क्वेश्चंस करने हैं ताकि और अच्छे से हम लोगों की प्रैक्टिस हो जाए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये देखो क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, कह रहा आकृति 6.18 में यदि एल एम जो है वो सीबी के समांतर है, 6.18 ये आकृति है दी गई है, एल एम जो है वो समांतर है सीबी के, ठीक, एल एन सी डी के समांतर है, एल एन सी डी के समांतर है, तो सिद्ध कीजिए कि ए एम बटे ए बी ए एन बटे ए डी है, ए एन बटे एन डी ए बी, अच्छा ए एन बटे ए बी ए एम, अच्छा ए एम बटे एम बी बराबर है ए एन बटे ए डी के, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, सिद्ध करेंगे, कोई समस्या ही नहीं है। देखो कैसे होगा, ट्राई करते हैं। यहां पर भी वही चीज है, हमें दिख रहा है कि दो त्रिभुज बनना है, कौन कौन से, एक त्रिभुज तो ये है, ठीक, ऊपर वाला, एक त्रिभुज नीचे ऐसे ही बनना है। पहले ऊपर वाले त्रिभुज के ले लेते हैं, फिर नीचे वाले त्रिभुज को। इसको मैं डायरेक्टली लिख रहा हूं, करना वैसे ही है, वैसे मैं लिख सकता हूं, वैसे ही लिख देता हूं ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। पहले क्या लिखेंगे आप, दिया है, क्या दिया है, जो लिखो जो दिया है, ये दिया है एल एम समांतर है सी बी के तथा एल एन समांतर है सी डी के, एल एन जो है वो समांतर है सी डी के, जो दिया है वो लिख दिया आपने। फिर क्या करोगे आप, लिखोगे क्या सिद्ध करना है, ये तो आपको क्वेश्चन से दिख ही जाएगा, इसमें तो आपको दिमाग ही नहीं लगाना है, इतना तो आप अपने मन से लिखाओगे यार, तो तीन नंबर तो फ्री के मिल जाएंगे इसमें, कि आप लिख दोगे ए एम जो है ये सिद्ध करना है, वो लिखा है ए एम बटे ए बी बराबर है ए एन बटे ए डी के, ये हमें सिद्ध करना है, ठीक, यहां तक बात क्लियर। आगे क्या करना है, रचना की बात करनी है। अब जिस क्वेश्चन में रचना होनी वहां करेंगे। यहां पर हमें लग रहा है, दिख रहा है रचना नहीं करनी पड़ेगी, क्यों नहीं करनी पड़ेगी? अच्छा आप सीधी से समझो क्यों रचना यहां सर नहीं करनी पड़ेगी। अरे आप देख रहे हो कि ये ए बी सी अगर पहला त्रिभुज देखो ये वाला, तो ये पहले में दिख रहा है कि ये समांतर है, तो डायरेक्ट हम थेल्स प्रमेय लगा लेंगे। इस त्रिभुज के नीचे वाले त्रिभुज की बात करेंगे तो ये समांतर दिया गया इसके, तो यहां पर भी हम थेल्स प्रमेय लगा लेंगे, सिद्ध कर लेंगे आराम से, कोई दिक्कत ही नहीं लगेगी, कुछ करना ही नहीं पड़ेगा। तो रचना नहीं करनी है तो उस स्टेप छोड़ दो, सीधे आप आ जाओ उपपत्ति पर, सीधे आप आ गए उपपत्ति पर। और उपपत्ति में आप क्या करेंगे, सबसे पहले ऊपर वाला त्रिभुज ले लेते हैं, कौन सा वाला, ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी में आपको कौन सी भुजाएं पता है समांतर है, जो हमारे पास एल एम है वो सर समांतर है सी बी के, यही तो पता है कि एल एम जो है वो सी बी के समांतर है। तो आप थेल्स प्रमेय से लिखेंगे, थेल्स प्रमेय से, थेल्स प्रमेय से। जैसे ही आप थेल्स प्रमेय लगाएंगे तो क्या अनुपात बराबर होगा सर, ए एम बटे एम बी, ए एम बटे एम बी, ए एम बटे एम बी ठीक, ए एम बटे एम बी बराबर है ए एल बटे एल सी के, ए एल बटे एल सी के। इसको हमने दे दिया समीकरण एक। ठीक, अब दूसरा त्रिभुज ले लो, नीचे वाला, नीचे वाला त्रिभुज लेते हैं, त्रिभुज ए सी डी में। ठीक, त्रिभुज ए सी डी में, त्रिभुज ए सी डी में भी हमें पता है कौन सी भुजाएं हमारे पास समांतर है। ए सी डी में हमें पता है ये एल एम जो है समांतर है सी डी के, एल एम सी डी के समांतर है, लगा दो एल एम जो है वो समांतर है एल एन, एल एन जो है वो समांतर है सी डी के। फिर से हम थेल्स प्रमेय लगाते हैं, इधर ही लिख देते हैं थेल्स प्रमेय से। थेल्स प्रमेय से क्या होता है कि हमारे पास ए एन बटे एन डी जो है, ए एन बटे एन डी जो है वो बराबर है ए एल बटे एल सी के, ए एल बटे एल सी के। इसको समीकरण दो दे दिया। अब समीकरण एक व दो से देख लो, समीकरण एक व दो से आप देख सकते हो कि ए एन बटे जो हमारे पास एन डी है, क्या है, ए एन बटे एन डी जो है वो हमारे पास बराबर हो जाएगा ए एम बटे एम बी के। ठीक, तो यहां से बराबर कर देते हैं समीकरण एक व दो से, समीकरण एक व दो से आपको पता है कि यहां पर भी ए एल बटे एल सी है, ये भी ए एल बटे एल सी है, तो ये आपस में क्या हो जाएंगी, बराबर हो जाएंगी, ये भी ये दोनों आपस में बराबर हैं। तो ए एन बटे यहां से लिख दो ए एम बटे एम बी, ए एम बटे एम बी बराबर है किसके, ए एन बटे एन डी के। ठीक, और हमें प्रूफ क्या करना है, प्रूफ हमें करना है कि ए एम बटे ए एम ए बी, अच्छा ए एम बटे ए बी है और यहां पर क्या है ए एन बटे ए डी, ए एन बटे ए डी जो है वो बराबर है ए बी बटे ए एम के, यही तो है, ए एम बटे ए बी के। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पे हमें दिख रहा है कि ए एम और एम बी ये आपस में बराबर है, ए एम जो है वो हमारे पास बराबर है किसके, ए एम बटे ए बी, ए एम बटे एम बी जो है वो बराबर है ए एन बटे एन डी के। अब ये पता है, देखो ये हमारे पास भुजा है, एक ये भुजा है, ठीक, ये इस हमारे पास ये भुजा इसके बराबर है, मतलब एम इसका क्या है, एक प्रकार से मध्य बिंदु है, एन क्या है, मध्य बिंदु है, क्योंकि ए एन जो है वो एन डी के बराबर है, तो एन हमारे पास मध्य बिंदु है, ये भी मध्य बिंदु है। तो यहां से अगर हम देखें तो ये भुजाओं का अनुपात बराबर है, तो ए डी जो होगा वो ए बी के भी बराबर होगा, जो ए डी है वो ए बी के, तो इसकी जगह हम डायरेक्टली यहां से लिख सकते हैं ना, इसको हम सारे डायरेक्टली लिख सकते हैं कि ये हमारे पास तो हो जाएगा ए एम और बटे में आ जाएगा ए बी और ये बराबर हो जाएगा ए एन, ए एन बटे ए डी के। बस यही हमें प्रूफ करना था, कोई दिक्कत नहीं।
ये यहां से प्रूव हो जाएगा। सब में यही काम करना है और कुछ नहीं करना है। सेम पैटर्न के सारे क्वेश्चन हैं। आपको जो दो भुजाएं समांतर दी जाएं उन्हीं की बात आप करोगे। देखो जो समांतर भुजाएं दी गई हैं, जिस जिस भी भुजा में एम और सीबी जैसे हमें समांतर दी गई थी, एल एम और सीबी, तो एल एम और अगर हमारे पास सीबी समांतर दी गई थी तो ये किस त्रिभुज में है, एल एम और सीबी, इस ऊपर वाले त्रिभुज में, तो पहले उसमें बात कर ली। अब हमें दूसरी दी गई थी कि एल एन सी डी के समांतर है, एल एन सी डी के समांतर है, तो ये किस त्रिभुज में है, ये इस त्रिभुज में है, नीचे वाले, तो उस नीचे वाली त्रिभुज में जहां पर जो भुजा दी गई है उसी त्रिभुज में तो बात करेंगे। तो जिस भुजा की बात की गई है उसी त्रिभुज में जाओ, उसको समांतर करो, थेल्स प्रमेय के अकॉर्डिंग आप उसका अनुपात बराबर करके डायरेक्टली प्रूफ करके लिख दो, वही आपका आंसर है। ठीक है, तो इस प्रकार के क्वेश्चन हमारे पास थेल्स प्रमेय पर आधारित होते हैं। एक और इसका फिगर, एक और ऐसा ही क्वेश्चन है सेम टाइप का, जैसे ये क्वेश्चन है, इसमें थोड़ा फिगर हमारे पास कुछ ऊट पटांग सा दिया हुआ है कि कुछ कुछ भी फर्जी सा दिया हुआ है, बस क्वेश्चन बिल्कुल सेम है, उसी पैटर्न से सॉल्व होगा। देखो क्या करना है यहाँ पर, यहाँ पर आपको क्या करना है, मैं डायरेक्टली लिख रहा हूं। कह रहा है कि आकृति 6.20 में डीई OQ के समांतर है। डीई कहां है, डीई जो है वो OQ के समांतर है। तो आपको दिख गया कि डीई और OQ है कहां पर, ये सर डीई है और ये OQ है। तो ये कौन से त्रिभुज में है, ये इस वाले त्रिभुज में तो ही है, इस वाले त्रिभुज में, इस वाले त्रिभुज में ही तो डीई और OQ है। तो पहले इस त्रिभुज की बात कर लेंगे। फिर कह रहा है डीएफ OR के, डीएफ जो है वो OR के समांतर है, वो किस त्रिभुज में है, इस त्रिभुज में, तो फिर इस त्रिभुज में बात कर लेंगे। दोनों में जैसे ही थेल्स प्रमेय लगाओगे आपका आंसर आ जाएगा कि EF OQR के समांतर है। देखते हैं, पहले लगा के देखते हैं, फिर देखते हैं क्या बनना है। जैसे मैं इसको डायरेक्टली लिखना स्टार्ट करता हूं, मैं लेता हूं पहले सीधा, मैं लिख रहा हूं त्रिभुज, कौन से त्रिभुज में, PQO में, सीधे मैं लिख रहा हूं त्रिभुज PQO में। आप वैसे ही लिखेंगे जैसे मैंने दो क्वेश्चन पीछे किए हैं, इसमें कुछ भी रचना नहीं करनी है। आप लिखोगे दिया है, क्या सिद्ध करना है, सीधे उपपत्ति डालोगे, उपपत्ति में यहीं से डालोगे। PQO में हमें क्या पता है कि सर जो DE है वो हमारे पास समांतर है OQ के, ये तो दिया है कि DE जो है वो समांतर है OQ के, तो DE जो है वो OQ के समांतर है। अगर ये भुजाएं समांतर हैं तो हम लगाएंगे थेल्स प्रमेय। जब भी कोई चीज समांतर होती है हम थेल्स प्रमेय का उपयोग करते हैं। थेल्स प्रमेय से, थेल्स प्रमेय हमारी ये कहती है कि अगर ये समांतर हैं तो PE बटे EQ, PE बटे EQ बराबर होगा किसके, PD DO के, PD और DO के। इसको समीकरण एक दे दो। फिर दूसरा त्रिभुज ले लो, कौन सा दूसरा त्रिभुज सर, ये वाला POR, same त्रिभुज POR में, थोड़ा स्पीड में ही चल रहे हैं आप। कह रहा है कि DF OR के समांतर है, इसमें DF जो है वो समांतर है किसके, OR के। आप फिर से वही सेम चीज लिखोगे, क्या, थेल्स प्रमेय से। सेम पैटर्न है क्वेश्चन में, एक बार आपको समझ में आ गया तो आपको बिल्कुल दिक्कत नहीं होगी। थेल्स प्रमेय से, थेल्स प्रमेय फिर कहां लगाओगे कि PF जो है वो FR के बराबर है। सर PF जो है वो एफ आर, मतलब इन दोनों का अनुपात पी एफ और एफ आर का अनुपात जो है वो बराबर है पी डी बटे डी ओ के, पी डी बटे डी ओ के। इसको समीकरण दो दे दिया। फिर से समीकरण एक व दो से, समीकरण एक व दो से क्या लिखोगे? समीकरण एक व दो से हम सर लिखेंगे, देखो PD DO, PD DO, right hand side दोनों की बराबर है, लेफ्ट हैंड साइड बराबर कर दो। क्या लेफ्ट हैंड साइड में है कि पीई और EQ बराबर है पीएफ बटे एफ आर के। अब थोड़ी सी इंपॉर्टेंट बात, थेल्स प्रमेय का भी उपयोग है इसमें और थेल्स की विलोम का भी उपयोग है, क्योंकि देखो थेल्स प्रमेय तो क्या कहती है कि समांतर है तो अनुपात बराबर करके दिखाओ। इसमें दिया क्या था कि समांतर है और फिर हमें समांतर ही दिखाना था, तो समांतर से पहले हम अनुपात बराबर लाए। अब इस अनुपात से अगर हमें समांतर प्रूफ करना है, अगर अनुपात से हमें समांतर प्रूफ करना है तो थेल्स प्रमेय का विलोम चाहिए। तो इसमें अब आगे क्या लगने वाला है, थेल्स प्रमेय का विलोम कैसे लगेगा देखो एक बार। अब यहां पर ये किसकी बात कर रहा है, अब क्वेश्चन को एक बार इसको देखो कि पीएफ और ईक्यू कहां पर है, पीएफ और ईक्यू, ये सर है पीएफ और क्या हमारे पास है पीई और ईक्यू, पीई और ईक्यू कहां पर है, ये पीई है और ये ईक्यू है, ये वाली भुजा। पीएफ और एफआर, पीएफ और एफआर, ये किस त्रिभुज की बात हो रही है, ये दोनों भुजाएं किस त्रिभुज में है, ये ये दो, ये जो हमारे पास ये चार चीजें लिखी है, ये किस त्रिभुज की बात कर रहे हैं, ये इसी त्रिभुज की तो बात कर रहे हैं यार, पी क्यू आर, इसी त्रिभुज की बात कर रहे हैं कि पीई जो है वो EQ और पीएफ जो है वो एफआर, दोनों के अनुपात हमारे पास बराबर है, तो इस बड़े वाले त्रिभुज की बात कर रहे हैं, इसी में हमारे पास लगेगी थेल्स प्रमेय, थेल्स की विलोम प्रमेय। अब लिखते हैं थेल्स विलोम से, पहले मैं त्रिभुज ले लेता हूं, त्रिभुज लिख लेता हूं, कौन सा त्रिभुज, त्रिभुज पी क्यू आर में थेल्स के विलोम से। इसमें देखो थेल्स के विलोम का भी उपयोग, बहुत इंपॉर्टेंट हो गया क्वेश्चन ये कि थेल्स का भी उपयोग करना है, थेल्स की प्रमेय का, और उसके विलोम का भी उपयोग करना है। थेल्स के विलोम से क्या कहता है कि अगर ये अनुपात बराबर है, पीई और EQ बराबर है पीएफ और एफआर के अनुपात के, इन भुजाओं का अनुपात इन भुजाओं के अनुपात के बराबर है, तो ये भुजाएं जो होंगी, ये EF जो होगा वो समांतर होगी क्यू आर के। यहां से आप लिख सकते हो कि EF जो होगा वो समांतर होगा क्यू आर के। यही तो प्रूव करना है, बस प्रूव हो गया, प्रूव हो गया भाई। ये बढ़िया क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन आसान है, देखो बिल्कुल सिंपल है।
बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है कि आपने दो त्रिभुज, आपको ये पहले पहले आप देखा करो कि कहां पर ये दो भुजाएं समांतर दी गई हैं, ठीक। जहां पर भुजाएं समांतर दी जाएं उस त्रिभुज को उठा लो। जैसे इसमें हमें दी गई थी कि डी ओ क्यू के समांतर है, डी और ओ क्यू, तो डी ई और ओ क्यू इस त्रिभुज में है सर, ये पी ओ क्यू वाले में, तो इसको उठाओ, इसी में थेल्स प्रमेय लगा दो। फिर दूसरी दी गई थी डी एफ ओ आर के, कि डी एफ ओ आर के, तो फिर इस वाले त्रिभुज को उठाओ और इस वाले त्रिभुज में भी आप थेल्स प्रमेय लगा दो। फिर दोनों को आपने जब बराबर करोगे तो एक भुजा आपको दिख ही रही है कि ये बीच वाली पीओ जो भुजा है वो दोनों में बराबर अनुपात बराबर है, मतलब दोनों में कॉमन है, इसमें भी उभयनिष्ठ है इस वाले त्रिभुज में, इस वाले त्रिभुज में। तो इसी के अनुपात से क्या होगा, ये इधर भी पीडीओ बटे डीओ बना, इसी भी बना, तो ये लेफ्ट हैंड साइड बराबर कर दी, ये बराबर है तो ये हमें दिख रहा है कि ये अगर अनुपात बराबर है तो ये समांतर होंगी, तो उसे हमने समांतर लिख दिया। आपको पता है थेल्स प्रमेय के विलोम से कि अगर अनुपात बराबर है तो इनके जो भुजाओं का अनुपात होगा वो समांतर होगा। क्लियर है सभी को? यहां तक कोई डाउट तो नहीं, कोई समस्या तो नहीं? अब इस पे एक और अच्छा क्वेश्चन करते हैं जहां पर हमें क्या करना है, प्रमेय दी गई, क्वेश्चन में ही प्रमेय दी गई है। आठवें नंबर का एक क्वेश्चन दिया गया है एक्सरसाइज में। क्वेश्चन बहुत आसान है, अच्छा क्वेश्चन है, प्रमेय का उपयोग करना है इसमें। कह रहा है प्रमेय 6.2 का उपयोग करते हुए सिद्ध कीजिए कि एक त्रिभुज की, इसे फिगर नहीं दिया गया है, फिगर मैंने अपने मन से बनाया है, बनाना भी पड़ेगा, देखो मैं समझा दूंगा कैसे बनेगा। कह रहा है कि 6.2 का प्रयोग करते हुए सिद्ध कीजिए कि एक त्रिभुज की किन्हीं दो भुजाओं के मध्य बिंदु को मिलाने वाली रेखा तीसरी भुजा के समांतर होती है। याद कीजिए कि आप कक्षा नाइन्थ में ऐसा कर चुके हैं, ये भी लिख रहा है वो कि कक्षा नाइन्थ में आप याद करिए कि आपको बता भी रहा है कि आपने किया था नाइन्थ में। सर हमारे तो पुराने पाप हैं, हम नाइन्थ में पढ़े कहाँ थे, नाइन्थ में तो सर हमने पढ़ाई नहीं की थी। कोई बात नहीं, मैं समझाता हूं क्या किया था हम लोगों ने नाइन्थ में। ये फिगर नहीं दिया गया, इसको भूल जाओ, मैं हम समझते हैं कि पहले कैसे समझना है। कह रहा है कि सिद्ध करना है कि एक त्रिभुज है, मान लिया एक त्रिभुज है। कह रहा है किन्हीं त्रिभुज की दो भुजाओं के मध्य बिंदु, मान लिया ये ए, ये बी, ये सी, ये ए बी सी एक त्रिभुज है, दो भुजाओं के मध्य बिंदु, ए बी का मध्य बिंदु मैंने ये मान लिया ई है, और ये ए सी का मध्य बिंदु मैंने मान लिया कि ये एफ है, ठीक। जैसे वहां पे डी और ई लिया तो डी और ई ले लो, कोई दिक्कत नहीं, फिर से ही बना देता हूं। एक त्रिभुज है हमारे पास A B C, A B का मध्य बिंदु मैंने ले लिया कि ए बी भुजा का मध्य बिंदु यहां पर ये हमारे पास डी है, ए सी भुजा का मध्य बिंदु हमारे पास ई है, और डी ई ये मैंने एक भुजा खींच दी, ठीक। ये तो कह रहा मध्य बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा, इन मध्य बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा मैंने डी ई खींच दी। तीसरी भुजा के समांतर होगी, तीसरी भुजा यही बीसी भुजा, कि इन दोनों के मध्य बिंदु लिए तो ये तीसरी वाली बची, तो कह रहा है ये अगर मध्य बिंदु है तो ये बीसी जो होगा वो समांतर होगा DE के। ये समांतर हमें प्रूफ करना है। ये मध्य बिंदु है तो ये समांतर प्रूफ करना है। जब भी हमें समांतर प्रूफ करना होता है हम किसका उपयोग करते हैं? थेल्स प्रमेय के विलोम का। जब हमें ये अनुपात पता हो और समांतर दिखाना हो तो विलोम का लगता है, और जब हमें समांतर दिया हो और ये अनुपात बताना हो कि ये इनका अनुपात ये इनका अनुपात बराबर, तो थेल्स प्रमेय का। दोनों में अंतर बस इतना ही है और कुछ नहीं। स्टार्ट करते हैं। ये फिगर बस ऐसे ही बना है, देखो इसी को देख के फिगर मैंने बनाया पढ़ के, बस ऐसे ही मैंने ये फिगर ले लिया, साफ सुथरा सा थोड़ा लग रहा है। अब देखो मैं इसको सॉल्व करना स्टार्ट करता हूँ। प्रूफ प्रमेय है तो बिल्कुल बाकायदा वैसे ही सिद्ध करेंगे। कैसे, मैं फिर से इसको विधिवत लिख रहा हूं कि क्या दिया है। दिया हमें यह है कि हमें एक तो त्रिभुज दिया है कि त्रिभुज एबीसी में, हम लिख देते हैं, दिया है हमें त्रिभुज एबीसी में डी तथा ई भुजा एबी व एसी के मध्य बिंदु है। ये जो दिया है वो आप लिखोगे ऐसे, आपको बस वही तो करना है, वही तो समझना है कि कैसे लिखना है। ये तो आपको पता है ना कि क्या दिया है। एक त्रिभुज दिया है, इसकी किन्हीं दो भुजाओं के मध्य बिंदु को मिलाने वाली रेखा के भुजा के समांतर हमें ज्ञात करना है कि वो समांतर ये सिद्ध करना है। हमें ये दे दिया उसने कि एबीसी में ये डी और ई है जो इसके ए बी दो भुजाओं के मध्य बिंदु है। डी और ई क्या है? मध्य बिंदु। तो वही हमने लिखा डी तथा ई भुजा ए बी व ए सी के मध्य बिंदु है, ठीक, त्रिभुज एबीसी में। अब आगे चलते हैं काय पे बात करते हैं, इसके बाद क्या सिद्ध करना है। सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है कि जो हमारे पास बीसी है ये समांतर है किसके, जो हमने मध्य बिंदु है डीई, ये हमें सिद्ध करना है। रचना की इसमें कोई जरूरत नहीं है। अब हम यहाँ पे सीधे चल रहे हैं उपपत्ति पर। यहाँ पर कोई रचना की जरूरत नहीं क्योंकि ऐसे ही थेल्स प्रमेय भी लग जाएगी और थेल्स प्रमेय का विलोम भी लग जाएगा। यहाँ पे दोनों का उपयोग होगा, थेल्स प्रमेय का भी होगा, विलोम का भी होगा। देखो उपपत्ति में क्या करते हैं, अब एक चीज समझो कि अगर ये ए बी का डी मध्य बिंदु है, ये क्या कह रहा है, मध्य बिंदु है, ठीक, इस फिगर पे नहीं जाना, वैसे मध्य बिंदु लग रहा है कि मध्य बिंदु है, तो अगर ये मध्य बिंदु है मतलब कहीं बीच में है, ए बी के एकदम बीच में है, तो ये ए डी जो होगा वो बराबर होगा डी बी के, ए डी जो होगा वो डी बी के बराबर होगा, कह सकते हो ना। उत्पत्ति में हम लिख रहे हैं ए डी बराबर है डीबी के। समझ में आया कैसे लिखा है एडी बराबर है डीबी के? क्योंकि बिंदु डी जो है वो मध्य बिंदु है, इसके कहीं बीच में स्थित है, बीच में स्थित है तो इसकी लंबाई और इसकी लंबाई बराबर होगी। कोई भी एक रेखा है, मान लो ये ए बी रेखा है, अगर हम कोई बीच में बिंदु सी ले लेते हैं तो ये ए सी सी बी के बराबर होगा क्योंकि ये बीच में है, दो है, दो इसको बीच से काट दो तो ये हिस्सा ये हिस्सा बराबर होगा ना। तो बस हमने वही लिखा कि एडी जो है वो डीबी के बराबर है। आप डीबी को नीचे ले आओ, या ये समझ लो कि यहां भी डीबी से भाग कर दो, इस साइड भी, लेफ्ट हैंड साइड में भी, और यहां भी डीबी बटे डीबी करोगे तो वन आ जाएगा। इसको समीकरण एक डाल दो, ठीक। डीबी बटे डीबी वन, या डीबी को नीचे ले आए तो यहां पर केवल वन बचा, ठीक। इसी प्रकार हम क्या करते हैं, लिखते हैं ए ई सी ई सी के बराबर है, दूसरी वाली भुजा में ए ई जो है वो बराबर है ई सी के। अब यहां से ई सी को नीचे ले आओ तो ए ई बटे ई सी बराबर आ गया वन के, ये आ गया समीकरण नंबर दो, ठीक। यहां से बात समझ में आ गई, समीकरण एक और दो समझ में आ गए। यहां भी एक प्रकार से समझ लो, इसी से भाग किया, इसी से तो वन आ गया। अब यहां पर आप समीकरण एक व दो को ले लो, समीकरण व एक व दो से क्या लिखोगे कि राइट हैंड साइड इसकी बराबर है, यहां पर भी वन है, यहां पर भी वन है, तो लेफ्ट हैंड साइड बराबर कर दो। क्या ए डी बटे डी बी बराबर है ए ई बटे ई सी के बराबर है। अरे अब आपको दिख रहा है कि A D A B D B के बराबर, ए डी बटे डी बी बराबर है ए ई ई सी के। क्या लिखा है यार, ये थेल्स प्रमेय का स्टेटमेंट तो लिखा है कि A D D B A E E C, Thales प्रमेय के विलोम का ही उपयोग होगा और उसका थेल्स का लगेगा भी नहीं। कि आपको पता है इन भुजाओं का ये अनुपात जो है ये बराबर है, तो डी ई समांतर है सी बी के। लिखोगे अतः थेल्स प्रमेय के विलोम से, अतः थेल्स प्रमेय के विलोम से क्या लिखोगे थेल्स प्रमेय के विलोम से कि यहां पर ये भुजाओं का अनुपात बराबर था, ए डी डी बी बराबर था ए ई ई सी के, तो डी बी या आप यहीं से लिखते हैं सीधे बी सी समांतर है डी ई के। यही तो प्रूफ करना है, बी सी डी ई के समांतर है, यही प्रूफ करना था, हमने प्रूफ कर दिया, क्योंकि हमें दिख रहा था सर कि इनका इनका अनुपात इसके इसके अनुपात के बराबर था, तो ये भुजाएं कैसी हो गई, समांतर। जब हम थेल्स प्रमेय लगाते हैं तो ये कहते हैं कि ये दोनों भुजाएं अगर समांतर हैं, ये और ये, तो ये अनुपात बराबर होगा, और ये अनुपात बराबर है तो ये भुजाएं समांतर होगी। ये थेल्स प्रमेय का विलोम कहता है, यहाँ विलोम से हमने इसको समांतर प्रूफ कर दिया। क्लियर है सभी को? आसान था क्वेश्चन, लेकिन बढ़िया क्वेश्चन था। ये क्वेश्चन आठ नंबर का उसमें दिया गया है, मतलब आठ नंबर क्वेश्चन नंबर है वहां पे ncert में। अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैंने वही सारे क्वेश्चन लिए हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो कोई ये ना कहना कि सर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दो, इंपॉर्टेंट करा दो। One Shot में मैं वही क्वेश्चन करा रहा हूं जो बेहद इंपॉर्टेंट है अपने प्रश्न, अपने एग्जाम के लिए, और किसी भी बोर्ड से आप पढ़ रहे हैं, सभी बोर्ड्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसलिए मैंने वही क्वेश्चन लिए हैं जो आपको करने ही हैं, उसमें कोई शक नहीं है। तो साथ साथ करते भी रहिए क्वेश्चन, और थोड़ा सा लेंदी है One Shot क्योंकि चैप्टर बड़ा है, तो थोड़ा पेशेंस रखिएगा और पूरा One Shot आप कंप्लीट करिएगा।
मैं एक साथ ही पूरा कवर कराऊंगा, मैं बीच में ब्रेक नहीं लूंगा और आपके मैं कमेंट वैसे भी नहीं देखता हूं, तो कमेंट पे आप भी ध्यान ना दीजिए, बस One Shot प्रॉपर आप लग के कंप्लीट करिए, ठीक है। मैं बाद में सबके कमेंट जरूर पढ़ता हूं, तो क्लास के बाद आप कमेंट करा करो, वो कमेंट जरूर मुझे बाद में वहां पे शो होते हैं, तो वो मैं जब सब सबके जरूर पढ़ता हूं, ठीक है। चले आगे, ये बात हो गई आठ नंबर। एक और क्वेश्चन इस पे करते हैं, समलंब का एक क्वेश्चन और करते हैं, ये वाला क्वेश्चन, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में एक काम करना है, देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है, फिगर यहां पर भी नहीं दिया गया था, फिगर मैंने बनाया है, मैं भी बताऊंगा कि कैसे बनाया है, अभी समझ में आ जाएगा। कह रहा था ए बी सी डी एक समलंब है, क्योंकि बहुत से क्वेश्चन ऐसे आएंगे जिसमें हमारे पास क्वेश्चन में फिगर नहीं दिया होगा, तो सबसे पहला फोकस होगा आपको फिगर बनाना और प्रॉपर वैसे ही बनाना जो क्वेश्चन में कह रहा है। फिर उसके बाद ही आप क्या चलेंगे, दिया है, सिद्ध करना है, फिर रचना, फिर उत्पत्ति। तो सबसे पहला जब फिगर ना दिया हो तो पहले चित्र बनाओगे आप। कह रहा है ए बी सी डी एक समलंब है। आप समलंब की खासियत जानते हैं कि दो भुजाएं कैसी होती हैं, समांतर होती हैं, और दो भुजाएं हमारे पास असमांतर होती हैं, ठीक। ये हमने मान लिया कोई हमारे पास समलंब है, ठीक। ए बी सी डी हमने एक समलंब ले लिया, A B C D, A B D C के समांतर है, ए बी ये डी सी के समांतर है, ठीक। डी सी है, इधर डी लिख देते हैं, कोई दिक्कत नहीं, डी सी के समांतर। जैसे इसमें ए बी डी सी, अच्छा नीचे इसी क्रम में लिख दो जिस क्रम में ये लिखा हुआ है, तो उससे ज्यादा क्लियरिटी रहेगी, कोई कोई दिक्कत नहीं, वैसे भी लिख सकते हो। ए बी जो है यहाँ पर वो समांतर है डी सी के, ये ए बी डी सी समांतर भुजाएं या असमांतर, तथा इनके विकर्णों परस्पर बिंदु ओ पर प्रतिच्छेद करते हैं। विकर्ण, एक विकर्ण ये बनेगा, एक विकर्ण ये बनेगा, ये बिंदु ओ पर क्या करते हैं, प्रतिच्छेद करते हैं, ठीक कर लिया। कह रहा दर्शाइए कि ए ओ बटे बी ओ, ए ओ फिर बी ओ, ये बी ओ बराबर है सी ओ बटे डी ओ, सी ओ और डी ओ के, ये कुछ ऊट पटांग सा अनुपात दिया है, इसको बराबर सिद्ध करना है। लगनी तो भाई यहां पर भी थेल्स प्रमेय ही है, लेकिन कैसे लगेगी ये समझना हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले ठीक समझते हैं क्या करना है। यहां पर हमें एक छोटी सी रचना भी करनी होगी, वो मैं अभी लिखूंगा। ये तो फिगर हो गया, देखो फिगर ये दिया नहीं गया था, आप ऐसे बनाओगे कि आपने एक समलंब लिया, फिर आप इसके विकर्ण बनाओगे, बिंदु ओ पर प्रतिच्छेद करती, आपने बिंदु ओ बना दिया, बस इतना ही रचना है। मतलब इतनी तो हमें क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमने रचना कर ली, अगर हमें कुछ एक्स्ट्रा करनी पड़ी वो हम अभी करेंगे तो बताएंगे, ठीक। ये मैंने फिगर ये वाला लेंगे, अब लिखना शुरू करते हैं हम कि कैसे करना है इसको। मैं सबसे पहले स्टार्ट करता हूं वहीं से, कहां से, चित्र तो हमने बना लिया मान लो, फिर हम स्टार्ट करते हैं दिया है, क्या दिया है कि ए बी डी सी के समांतर है, बस यही दिया है, और ओ बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है, वो भी एक प्रकार से हमें पता है कि ए बी जो है वो समांतर है डी सी के, बेसिकली इतनी बात हमें पता है। और विकर्ण लिख देते हैं तथा यहीं पे लिख देते हैं क्योंकि हमें पता है ये बात, तथा इसके विकर्ण विकर्ण जो हमने लिए हैं वो मान लो हम लिख देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। डीबी व एसी बिंदु ओ पर प्रतिच्छेद करते हैं। इतना तो हमें क्वेश्चन में दिया है, जो दिया है वो प्रॉपर लिखो आप, बस उसी के नंबर हैं अपने पास। फिर दूसरी स्टेप सिद्ध करना है। सिद्ध करने वाली बात तो डायरेक्टली हमारे पास क्वेश्चन में लिखी होती है, वही लिख दो। सिद्ध करना है, क्या लिखा है ये लिख दो, एओ बटे बीओ बराबर है सीओ बटे डीओ के, ये सिद्ध करना है। अब इसमें एक छोटी सी हमें रचना भी करनी है इस क्वेश्चन में। क्या रचना करनी है वो आपको याद रखना है। हम रचना क्या करते हैं, देखो यहां पर हम एक रचना ये करते हैं कि बिंदु ओ से एक गुजरती हुई हम एक रेखा खींचते हैं जो इस ए बी और सी डी सी, ये ए बी और डी सी तो समांतर है, ये तो हमें दिया है कि ए बी और डी सी समांतर है, समलंब है तो समांतर भी है। तो यहां पर हमने एक ये सीधी रेखा खींची, ये पी ओ मान लो कि हमने क्या किया, बिंदु ओ से गुजरती हुई एक ओपी रेखा खींची जो ए बी और डी सी दोनों के समांतर है। सीधी बात तो ये, क्योंकि इसके जस्ट समांतर है तो मतलब इसके भी समांतर है। तो यहां पर लिख देते हैं जो हमने रचना की है वो लिख देते हैं कि बिंदु ओ से गुजरता हुआ रेखाखंड है, एक प्रकार से रेखाखंड, रेखाखंड समझते हैं ना, जिसकी लंबाई फिक्स रहती है कि ये इतनी लंबाई फिक्स है। रेखाखंड ओपी खींचा, ओपी खींचा, बस इतना ही लिख देते हैं, ओपी खींचा, ये हमें पता ही दिख ही रहा है, लिख दें। या फिर जो ए बी के समांतर है, या हाँ ए बी के समांतर लिख सकते हो, या डी सी के समांतर है, सीधे यही लिख दो कि ये हमारे पास डी सी के समांतर है, लिख देते हैं जो डीसी के एक के समांतर है, डीसी के समांतर है तो एबी के हो ही गया, क्योंकि डीसी एबी आपस में समांतर है, डीसी के समांतर है। ठीक, इतना बात हमने लिख दी। ये बात हो गई जो हमें क्वेश्चन में दिया था, जो सिद्ध करना था, जो फिगर बनाना था और जो रचना करनी थी। अब चलते हैं अपने अकॉर्डिंग उत्पत्ति पर। अच्छा क्वेश्चन है ये, इससे अच्छा क्वेश्चन हमें नहीं लग रहा प्रश्नावली में कोई दिया गया जो मैंने ये ले लिया है। उत्पत्ति में अब आप देखो, हम त्रिभुज लेना पड़ेगा, वही बात है, थेल्स प्रमेय का कहीं ना कहीं उपयोग करना है। तो जो रचना की है, क्या रचना की है तुमने, पीओ की रचना की है, ये कौन कौन सी त्रिभुज में आ रहा है, ये इस त्रिभुज में आ रहा है। ये अगर त्रिभुज देखो ये डी सी ए या ए डी सी त्रिभुज अगर ले लो तो ये दोनों भुजाएं कैसी है, समांतर, तो ये अनुपात ये अनुपात के बराबर हो जाएगा, दिख रहा है हमें, ठीक। तो बस यही त्रिभुज हमें लेना है और कुछ नहीं करना है। इसी त्रिभुज की हम पहले चर्चा कर लेते हैं। कौन सा त्रिभुज जो मैंने अभी बनाया, ये, ये, ये और ये, ठीक। चलते हैं, कौन सा हो गया, ए डी सी त्रिभुज, त्रिभुज ए डी सी में, ए डी सी में क्या है, ए डी सी में ये यहीं से हम लिख लें, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं। ए पी बटे पी डी बराबर है ए पी और पी डी। पहले मैं लिख देता हूं यहां पर कौन सी भुजाएं समांतर है, पी ओ और डी सी समांतर है, लिख दो पी ओ समांतर है डी सी के, ठीक। अब ए पी और पी डी, ए पी पी डी बराबर होगा किसके, ए ओ ओ सी के, ए ओ और ओ सी के। इसको डाल दो समीकरण एक। त्रिभुज ए डी सी में तो हमने इतनी बात कर ली, कौन से त्रिभुज में, ए डी सी, ये त्रिभुज में हमने इतनी बात कर ली कि ये हमारे पास कैसी है। यहाँ पर थेल्स प्रमेय का उपयोग करके हमने यहाँ पे इतना बात तो लिख दी कि ये हमारे पास ये समांतर है, तो यहाँ पर लिखा नहीं हमने, इतना लिख देते हैं इधर थेल्स प्रमेय से, थेल्स प्रमेय से, थेल्स प्रमेय से हमने ये बात हमने लिख दी। समीकरण एक तो बना लिया, एक समीकरण और चाहिए हमें, समीकरण दो बनाना पड़ेगा तभी हमारे पास आराम से काम चलेगा। तो कौन सा त्रिभुज चाहिए एक हमें, एक त्रिभुज हमें ये चाहिए, ये वाला त्रिभुज, देखो ये मैं इसको दूसरे पेन से लिखता हूं। एक त्रिभुज हमें ये वाला दिख रहा है ए बी डी में। अब लिखो त्रिभुज ए बी डी में, लिखते हैं यहां से त्रिभुज ए बी डी में। अब त्रिभुज ए बी डी में कौन सी भुजाएं समांतर है, ये ए बी जो है वो समांतर है पी ओ के, क्योंकि डी सी इसके समांतर थी, डी सी इसके समांतर थी, तो ये इसके तीनों आपस में समांतर है, तो ए बी समांतर है पी ओ के, यहाँ पे लिख देते हैं पी ओ, या फिर लिख दो पी ओ समांतर है किसके, ए बी के, ए बी के समांतर है। फिर से वही बात थेल्स प्रमेय से लगाओ, थेल्स प्रमेय, थेल्स प्रमेय से। जैसे ही आप थेल्स प्रमेय यहां पे लगाते हैं तो यहां पे क्या है, ये भुजाएं समांतर हैं। फिर से लिखो वही एपी पीडी, एपी बटे पीडी ये लिखा एपी और पीडी बराबर है बीओ और ओडी के, बीओ बटे ओडी के, इसको समीकरण दो दे दिया। ठीक, ये लगा दिया थेल्स में, इस त्रिभुज में लगा दी, ये बराबर ये अनुपात ये अनुपात बराबर था इस अनुपात के। अब चलते हैं आगे, इसको हटा देते हैं, मैंने बस दिखाने के लिए आपको बताया, मैं इसको हटा देता हूँ। जो रचना में जितना किया है उतना ही करोगे बस आप। ये ऐसे मैंने सिर्फ दिखाने के लिए दिखाया था कि त्रिभुज हमने कौन सा लिया, ये पीओ हमारे पास, ठीक, समांतर है ये रेखा, ये याद रखना। अब समीकरण एक व दो से बात कर लेते हैं, प्रूव हो गया, बस हो गया काम, इतना ही काम करना था। समीकरण एक व दो से क्या कहता है समीकरण एक, देखो इसमें एपी बटे पीडी है, यहां पर भी एपी बटे पीडी है, लेफ्ट हैंड साइड बराबर है, राइट को बराबर कर दो, एओ बटे ओसी बराबर है बीओ बटे ओडी के। अब प्रूफ क्या करना उसके अकॉर्डिंग लिख लो, एओ बटे बीओ है तो एओ बटे बीओ है तो बीओ को नीचे ले आओ, एओ ये हमने इसको इसको ऐसे नीचे ले आओ, इसको ऊपर भेज दो, बीओ आ गया, ठीक, बराबर है, ये ओसी ऊपर चला जाएगा, ओसी बटे ओडी के, यही प्रूफ करना है ना, बस ओसी बटे ओडी लिख दो या डीओ लिख दो, डीओ लिख दो भाई इसको, क्योंकि डीओ लिखा है तो डीओ लिख दो, डीओ, और ये भी हमारे पास बटे में आ गया डी, यही प्रूफ करना था। यहाँ पे डीओ है, वहां पे डीओ लिख दो, ओडी ना लिख के डीओ लिख दो, वो आपस में बात एक ही है, डीओ, ठीक। इसको मैं ऊपर लेके आऊं, इसको मैं एक बार वैसे लिख देता हूं ताकि आपको कंफ्यूजन ना रहे। एओ बटे ओसी बराबर था बीओ बटे डीओ के। इसके बाद ओबी को मैं नीचे ले आया, ये बीओ को नीचे ले आया, ओसी को ऊपर भेज दिया, ये प्रूव हो गया। अच्छा क्वेश्चन था ये, प्रूव हो गया। काम वही करना है, देखो कुछ भी ऐसा नया नहीं किया है, सिंपल हमें वही काम करना है। चतुर्भुज की बात होगी, प्रमेय जो लगती है थेल्स प्रमेय वो त्रिभुज में लगती है, तो चतुर्भुज की यहाँ पर बात हो रही थी तो हमने चतुर्भुज को त्रिभुज के रूप में कन्वर्ट किया। हमें दिख रहा है कि ये प्रतिच्छेद कर रहा है तो यहाँ पर एक त्रिभुज तो ये बनना है। अच्छा कोई जरूरी नहीं, एक दिमाग लगाओ, क्या ओ को पी से मिलाना सर जरूरी था? क्या हम ऐसा नहीं कर सकते थे? किसी के दिमाग में ये ख्याल आ रहा हो क्या सर हम ओ से पी इधर ही साइड मिलाएंगे, क्या हम ओ से पी इधर नहीं मिला सकते? तो भी मिला सकते हो। तब आप एक बार ये वाला त्रिभुज पहले लोगे, ये बड़ा वाला, तब आप कहोगे ये ये इसके समांतर, फिर एक बार ये वाला ले लोगे, ठीक, तब ये वाले दोनों त्रिभुज लेके आप कर दोगे। अब अगर हमने इधर मिलाया है, सीधी सी बात ये समझो, जब हमने ये इधर मिलाया तो आपने कौन से लिया, एक तो ये जिसके समांतर था, एक ये वाला। समांतर देख लो, जहां पर भुजाएं समांतर है वही त्रिभुज लेना है। ये समांतर है तो ये वाला त्रिभुज ले लिया पूरा, और फिर एक इसके, ये इसके समांतर है तो ये पूरा त्रिभुज ले लिया। जहां पर कैसे त्रिभुज लिया कैसे पहचानोगे, ये भी तो आएगा दिमाग में, सर आपको कैसे पता कि ये ए बी डी वाला ही लेना है, ए बी डी वाला, सर आपने ये बी डी सी क्यों नहीं दिया?
अरे बीडीसी से कुछ नहीं होने वाला, यहाँ पर ये भुजा तो है, दूसरी इसके समांतर कोई भुजा तुम्हें यहाँ नहीं दिखेगी इस त्रिभुज में। अब पीओ के समांतर एक भुजा तो ये है और पीओ के समांतर एक भुजा नीचे वाली है, तो हम समांतर भुजाओं को ही लेंगे तभी प्रमेय अप्लाई कर पाएंगे। तो इसके समांतर ये वाली भुजा थी तो ये वाला ऊपर वाला त्रिभुज लिया, जब इसके समांतर ये वाली भुजा थी तो ये वाला त्रिभुज हमने पूरा ले लिया, ठीक। तो उसके अकॉर्डिंग लेना है कि कौन किसके समांतर है, पहले समांतर देख लो फिर वो त्रिभुज उठाओ। किसी के दिमाग में आ सकता है ना सर हम ये ले लें, डी ओ सी, ये भी तो एक त्रिभुज ऊपर बनना, ये ले लें, उससे कोई मतलब नहीं निकलेगा। ये ले लो, ये ले लो, कोई मतलब नहीं निकलेगा, ले रहोगे बस उससे कुछ आंसर नहीं निकलेगा। तो हमें ये चीज दिमाग में रखनी है कौन सी भुजा किसके समांतर है और उसके अकॉर्डिंग हमें उस त्रिभुज में जाके फिर थेल्स प्रमेय लगानी है और थेल्स प्रमेय के बाद आपका आंसर आ जाएगा, उसमें कोई शक की बात नहीं। समझ गए सभी लोग? तो थेल्स प्रमेय पर हमने बहुत सारे आपको क्वेश्चंस करा दिए। इतने क्वेश्चन आप अगर अच्छे से प्रैक्टिस कर लेते हो, सारे कॉन्सेप्ट समझ लेते हो कि कैसे मैंने किए हैं, तो आप क्वेश्चन गलत नहीं करोगे, ये गारंटी है मेरी, ठीक है। अब यहां से 6.2 अपनी खत्म होती है। अब हम लोग स्टार्ट करेंगे 6.3 को, जहां पर हमें बात करनी है कसौटी, जो हमारे पास कोणों की सर्वांग क्षमता के बारे में बात होती है, उसकी हम चर्चा करेंगे 6.3 में, ठीक है। अब ये जो त्रिभुज की समरूपता पर आधारित हम लोगों के पास जो प्रमेय है, इसमें पहली प्रमेय जो हमारी स्टार्ट होती है 6.3 में, 6.3 नंबर प्रमेय भी है हम लोग, दो प्रमेय पहले हम लोग पढ़ चुके हैं। अब त्रिभुज की समरूपता पे जो हमें प्रमेय करनी है, इनकी अगर हम बात करें तो बहुत इंपॉर्टेंट प्रमेय है ये, तीन प्रमेय है। प्रमेय हम डायरेक्टली हम क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे, One Shot में जितने क्वेश्चन प्रैक्टिस हो सकते हैं उतने हम मैक्सिमम क्वेश्चंस लगाएंगे जो बहुत इंपॉर्टेंट है, बेहद इंपॉर्टेंट है। प्रमेय हम आपको शॉर्ट में बताते चलेंगे कि कौन सी प्रमेय का उपयोग कैसे करना है, ठीक है। अब 6.3 प्रमेय ये कहती है कि कोई भी दो त्रिभुज हैं, ये हमने मान लिए, ये जो कथन लिखा है वो क्या कथन ये कह रहा है कि कोई भी अगर ये दो त्रिभुज हैं, अगर इनके संगत कोण बराबर है, संगत कोण का मतलब समझ रहे हो कि कोण बी कोण ई के बराबर है, कोण ए कोण डी के बराबर है, कोण सी कोण एफ के बराबर है, तो ये दोनों त्रिभुज कैसे रहने वाले हैं, दोनों त्रिभुज समरूप होने वाले हैं। क्या कहती है ये प्रमेय कि यदि, लिखते हैं यदि क्या है संगत कोण, कोण ए जो है वो कोण डी के बराबर है, कोण जो हमारे पास बी जो है वो हमारे पास कोण ई के बराबर है, और कोण जो हमारे पास सी जो है वो हमारे पास कोण एफ के बराबर है। यदि ऐसा है तो त्रिभुज, दोनों त्रिभुज, त्रिभुज कौन सा है ए बी सी, त्रिभुज ए बी सी समरूप होगा। समरूप का साइन ऐसा ही है कुछ, ये सांप सा बना दिया है, थोड़ा और अच्छा सा बना लूं। समरूप जो, जो हमारे पास साइन होता है वो इस प्रकार से, जो सर्वांगसम का साइन होता है उसमें दो इक्वल टू के साइन लगेंगे, ऊपर समरूप वाला साइन लगेगा, तो ये सर्वांगसम का साइन है, ये समरूप का साइन है। तो जो दो त्रिभुज क्या हो जाएंगे, समरूप हो जाएंगे। एबीसी जो हमारे पास है वो किसके, डी ई एफ के समरूप हो जाएगा, त्रिभुज डी ई एफ के समरूप होगा। बस यही हमारे पास ये प्रमेय कहती है। इसे हम कौन सी प्रमेय कहते हैं? अच्छा, इसकी प्रमेय की सबसे इंपॉर्टेंट बात, इसे ही हम कौन सी कोण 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 समरूपता कहते हैं। कोण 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 समरूपता, मतलब कि क्या है, तीनों एंगल बराबर है ना, तो इसे कहीं आप देखेंगे ट्रिपल ए भी लिखा मिल जाएगा, ट्रिपल ए कसौटी से, ट्रिपल ए समरूपता से त्रिभुज की जो हमारे पास यहाँ पर प्रमेय है उसी पर आधारित जो हमारे पास तीनों कोण अगर बराबर होते हैं संगत कोण, तो हम कह देते हैं कि यहाँ पर दोनों त्रिभुज कैसे होने वाले हैं, समरूप होने वाले हैं। ठीक, एक तो ये बात हो गई। इसी का छोटा भाई एक और है जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उसका हम सबसे ज्यादा उपयोग करेंगे। वो क्या कहती है कि केवल अगर दो कोण भी बराबर है तो भी हम त्रिभुज क्या कह देते हैं, समरूप। उसे हम कोण कोण समरूपता बोलते हैं, कोण कोण समरूपता। कोण कोण समरूपता ये कहती है कि यदि, ये हटा देते हैं, क्या कहती है, लिख दें, यदि त्रिभुजों के, यदि त्रिभुजों के दो संगत कोण, दो संगत कोण बराबर होंगे, बराबर हों तो त्रिभुज समरूप होंगे, त्रिभुज समरूप होंगे। आप ये भी बोल सकते हो, जिसका सबसे ज्यादा उपयोग होगा और आसान भी है। यहां पर केवल दो ही कोण बराबर करने, यहां तो भी तीन कोण बराबर करने, तो सीधे सिंपल सी बात हो गई कि यदि किसी त्रिभुज के हमारे पास दो कोण भी बराबर होते हैं तो भी हम कह देंगे कि त्रिभुज कैसा होने वाला है, त्रिभुज समरूप होने वाला है। ये 6.3 का ही एक प्रकार से भाग मान लो कि दो कोण अगर बराबर होंगे तो भी हम त्रिभुज समरूप कहते हैं, और दो कोण बराबर है तो तीसरा कोण अपने आप बराबर होगा ही। जब हम तीनों कोण दिखाने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, दो कोण हम अपना बराबर दिखा देंगे तो भी हम कह देंगे कि त्रिभुज क्या है, समरूप है। ये हो गई 6.3 प्रमेय की बात। ऐसे ही 6.4 है और एक 6.5 है। 6.4 प्रमेय क्या कहती है, देखो प्रमेय का कथन एक बार पढ़ लेते हैं। कह रही है कि यदि दो त्रिभुजों में एक त्रिभुज की भुजा दूसरे त्रिभुज की भुजाओं के समानुपाती, मतलब अर्थात एक ही अनुपात में हो, तो इनके संगत कोण बराबर होंगे। अब ये क्या कह रही है, वहां तीनों संगत कोण बराबर थे, यहां पर यह कह रही है कि यदि भुजाओं का जो अनुपात है, संगत भुजाओं का अनुपात जो है, किसी एक त्रिभुज की संगत भुजाओं का अनुपात, मतलब किसी दो त्रिभुजों में संगत भुजाओं का जो अनुपात है वो अगर बराबर है तो भी हम कह देंगे कि हमारे पास त्रिभुज क्या होगा, त्रिभुज हमारे पास समरूप होगा। इसके संगत कोण भी बराबर होते हैं, तब जब हमारे पास भुजाओं का अनुपात अगर बराबर है तो संगत कोण भी बराबर होंगे, इसलिए दोनों त्रिभुज हमारे पास समरूप हो जाते हैं। मतलब संगत भुजाओं का अनुपात समझ रहे हो क्या कहना चाह रहा है कि जो ए बी भुजा है इस डीई भुजा के अनुपात, ए बी और डीई भुजा का जो अनुपात होगा वो बराबर होगा जो हमारे पास एसी भुजा है वो डीएफ भुजा के अनुपात के, बीसी भुजा है और ईएफ भुजा के अनुपात के। मतलब क्या है, यदि हम लिख देते हैं यहां पर इसका क्या कहना चाह रहा है कि यदि ए बी बटे डीई संगत भुजाएं, संगत भुजा ए बी की संगत कौन सी भुजा है, डीई, ए बी बटे डी बराबर होगा ए सी बटे डी एफ, ए सी बटे डी एफ बराबर होगा बी सी बटे ई एफ के, बी सी बटे ई एफ के। क्या कह रहा है? यही तो कह रहा है कि यदि दो त्रिभुजों की संगत भुजाओं का अनुपात जो है, ये संगत भुजाओं का हमने अनुपात ले लिया, तीनों तीनों भुजाओं का अनुपात ले लिया, तो जब तीनों भुजाओं का अनुपात अगर बराबर होगा तो इनके संगत कोण भी बराबर होते हैं। तब हम सीधे लिख देंगे कि जो हमारे पास त्रिभुज होगा ये ए बी सी वो समरूप होगा त्रिभुज डी ई एफ के, त्रिभुज डी ई एफ के। बस ये कहना चाहता है हमारे पास जो 6.4 की प्रमेय है, इसे हम कौन सी प्रमेय कहते हैं? भुजा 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 समरूपता। ठीक, ये हमारे पास कौन सी समरूपता है, इसको लिख देते हैं भुजा भुजा, क्योंकि तीनों साइड इक्वल है ना, तीनों साइड मतलब साइड का अनुपात बोल रहे हैं यहां पर, तो भुजा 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 समरूपता, जिसे हम शॉर्ट में क्या बोलते हैं, भुजा मतलब side side side, triple S. तो जब ट्रिपल एस है मतलब कि तीनों साइड, अगर तीनों साइड्स का जो अनुपात है वो अगर इक्वल है तो भी हम कहेंगे कि दोनों त्रिभुज हमारे पास कैसे समरूप है। दो प्रमेय तो ये हो गई। तीसरी भी बहुत इंपॉर्टेंट प्रमेय है जो 6.5 हमने ले रखी है, इसका भी हम क्वेश्चंस में अभी उपयोग करेंगे। अभी इनको सिखा देंगे कि कैसे क्वेश्चन में उपयोग है, कैसे हम समरूप सिद्ध करेंगे। बहुत आसान तरीका है, एक बार में ही क्लियर हो जाएगी, बस आप साथ में करते रहिए जो हम बता रहे हैं। कह रहा है यदि एक त्रिभुज का एक कोण दूसरे त्रिभुज के एक कोण के बराबर हो तथा इन कोणों के अंतर्गत करने वाली अंतर्गत करने वाली भुजाएं समानुपाती हो तो दोनों त्रिभुज समरूप होते हैं। क्या कहना क्या चाहता मैं ये बात आसान भाषा में आपको समझाता हूं। स्टेटमेंट जो लिखा है इसने ये कहा कि अगर कोई दो त्रिभुज है, इन दो त्रिभुजों में कोई दो भुजाओं का अनुपात बराबर है, जैसे यहां पर तो तीनों भुजाओं का अनुपात बराबर था, संगत भुजाएं, अगर दो संगत भुजाओं का अनुपात बराबर, जैसे मान लो ए बी और बी सी का अनुपात मान लिया हमने बराबर है, ये हमारे पास ए बी और डी एफ का अनुपात बराबर है बी सी ई एफ के साथ। मतलब क्या है, यदि हम लिखते हैं यहां पे स्टेटमेंट जो लिखा है ऊपर उसका मतलब समझाते हैं अभी कि ए बी बटे डीई, ए बी बटे डीई बराबर है किसके, बीसी बटे ई एफ के, बीसी बटे ई एफ के। ये हमने क्या किया, दो भुजाओं का, इसका इसका अनुपात और इसका और इसका अनुपात, दो भुजाओं का अनुपात बराबर कर लिया, मतलब दो भुजाएं जो है इन दोनों भुजाओं का अनुपात बराबर कर लिया। तो यह कहता है कि अगर यदि दो भुजाओं का अनुपात तथा एक चीज और क्या, इन दोनों भुजाओं के मध्य जो कोण बनना है, यही तो कह रहा है कि एक कोण के बराबर है। कह रहा है यदि एक त्रिभुज का एक कोण दूसरे त्रिभुज के एक कोण के बराबर, लेकिन कौन सा कोण, तथा इन कोणों के अंतर्गत वाली भुजाएं, इस कोण के अंतर्गत, कोण के अंतर्गत मतलब क्या है कि ये दोनों भुजाओं के मध्य जो कोण बनना है, जैसे कोण एक ये बी बनना है, लाल पेन से दिखाते हैं, जैसे एक कोण ये बी और एक कोण ये ई, ये कहां पर बनना है, इन दोनों भुजाओं के मध्य बन रहा है जिनका मैंने अनुपात लिया है। ऐसा नहीं बोल सकते कि कोण ए कोण डी के बराबर हो, कोण सी कोण एफ के बराबर हो, ना। जिन दो भुजाओं, जिन दो संगत भुजाओं के हमने अनुपात बराबर किए उनके मध्य जो कोण बनना है वो कोण बराबर होना चाहिए, और जो दो भुजाएं आपने ली हैं वो दो भुजाएं बराबर होनी चाहिए, मतलब उनका अनुपात बराबर होना चाहिए, तभी आप यहां पर ये समरूपता लगा सकते हो। ऐसा नहीं कोई सोचेगा कि ये दोनों तो अनुपात तुमने बराबर कर लिए इन दोनों भुजाओं के, ठीक, ये दो भुजाएं ली और ये दोनों भुजाएं ली, इनका अनुपात बराबर कर लिया, कोण सी और एफ बराबर कर दिया, नहीं तो गलत होगा। कोण ए कोण डी बराबर कर दिया तो भी गलत हो। जो दो भुजाएं ली है उन्हीं का कोण, उन्हीं के मध्य जो कोण बन रहा है उसी का अनुपात बराबर, उन्हीं दो कोणों का बात हम करेंगे, उन्हीं कोणों के बराबर होने की यहां पर समरूपता लगेगी। मतलब कि अगर ये दो भुजाएं ले लें, मान लो एसी और बीसी ले लें, तो हम डीएफ और ईएफ लेंगे, तब कोण हम ये एफ सी के बराबर कर देंगे। यहां पर कौन सी ली है, A B, A D, B C, E F, तो कोण कौन सा लोगे, बी और ई। कौन सा कोण, कोण बी और ई, कोण बी बराबर होना चाहिए कोण ई के, तब हमारे पास क्या होगा, तो दोनों त्रिभुज समरूप हो जाएंगे। ए बी सी त्रिभुज ए बी सी जो होगा वो समरूप हो जाएगा किसके, त्रिभुज डी ई एफ के। ये हमारे पास एक प्रमेय और हो गई। इसे कौन सी प्रमेय बोलेंगे, दो तो भुजाएं हो गई, भुजा और दो भुजाएं जो हैं इन्हीं के बीच वाला कोण लिया तो इसे हम बीच में लिख देते हैं भुजा कोण भुजा समरूपता। ठीक, समझ गए कि जो दो भुजाएं ली है ये ए बी और बी सी, इनके बीच वाला कोण, ये दो भुजाएं ली इनके बीच वाला कोण, तो इनके बीच जो कोण होगा वो हमारे पास बराबर होना चाहिए। ठीक, इसे आप शॉर्ट में लिखना चाहो तो लिख सकते हैं क्या, ये हो गई साइड, ये हो गया एंगल और ये हो गई साइड, एस ए एस। तो यहां पर ये हमारे पास बेसिकली तीन प्रमेय हैं जिनकी हमें यहाँ पर, जिन पर आधारित हमें क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है। बेहद इंपॉर्टेंट है और बहुत आसानी से आपको प्रूफ समझ में आ जाएंगे। जब मैं इन क्वेश्चंस इन पर लगाऊंगा ना तो सारी चीजें आपको क्लियर हो जाएंगी। तीनों क्लियर है ना कि पहली मैं एक बार रिपीट कर देता हूं फिर से। पहली क्या कहती है 6.3 वाली कि अगर कोई दो त्रिभुज है, इनके तीनों एंगल बराबर है, तीनों एंगल कौन कौन से, संगत एंगल। संगत मतलब कि जहां पे ये वाला है तो ये इसके बराबर होगा, ये वाला है तो इसके, ये होगा तो इसके, तो तीनों संगत कोण अगर बराबर है तो भी हम समरूप कह देंगे। इसलिए दूसरी कहती है 6.4 कि संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होगा। संगत भुजाएं बराबर नहीं होंगी, भुजाएं बराबर हो गई, कोण बराबर हो गई, वो समरूप हो जाता है, सर्वांगसम हो जाता है। भुजाओं का अनुपात बराबर होगा कि यहां से ए बी डीई का अनुपात एसी डीएफ का अनुपात बीसी ईएफ का अनुपात, तीनों आपस में भुजाओं का अनुपात अगर बराबर है तो भी ये समरूप हो जाएगी। तीसरी हमारे पास अंतिम ये कहती है कि कोई दो भुजाएँ ले लो, अगर उनके संगत अनुपात बराबर है, कोई दो संगत भुजाएँ ले लो, उनके अगर अनुपात बराबर है और उन संगत भुजाओं के मध्य जो कोण बन रहा है वो कोण संगत कोण बराबर है, तो वहाँ पर ये त्रिभुज क्या हो जाएगा, समरूप। जैसे ये दो भुजाएँ अगर हमने ली हैं तो इनके मध्य कोण ई और बी बनना है तो ये समरूप होगा। अगर ये दो भुजाएँ ली हैं तो ये ये दोनों ले पड़ेंगे तो ए और डी हमारे पास कोण होना चाहिए बराबर, तो भी समरूप हो जाएगा। अगर ये और ये ली है, ये और ये ली है, तो कोण ई जो होगा वो सी के अगर बराबर होगा तो भी समरूप हो जाएगा। ये तीन कंडीशन पे हमारे पास ये क्वेश्चंस बनेंगे। अब चलते हैं डायरेक्टली क्वेश्चन प्रैक्टिस पे जो हमें करने हैं, जो बेहद इंपॉर्टेंट है। मैं स्टार्ट करता हूं पहले क्वेश्चन से। पहले एक एग्जाम्पल लिया है, सातवां नंबर, अच्छा एग्जाम्पल है, अच्छा क्वेश्चन है, सिंपल है, बस थोड़ा सा दिमाग लगाना है। इस क्वेश्चन को जब पढ़ोगे तो ऐसा एक बार लगेगा कि ऐसा लग रहा है कि ऊंचाई दूरी का क्वेश्चन सॉल्व कर रहा है, त्रिभुज के अनुप्रयोग से हाइट एंड डिस्टेंस का। देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है, पढ़ो एक बार। क्वेश्चन कहता है कि 90 सेंटीमीटर की लंबाई वाली एक लड़की बल्ब लगे एक खंबे के आधार से परे 1.2 मीटर पर सेकेंड की चाल से चल रही है। यदि बल्ब भूमि से 3.6 सेंटीमीटर की ऊंचाई पर स्थित है तो 4 सेकेंड बाद उस लड़की की छाया की लंबाई ज्ञात कीजिए। ठीक, कोई दिक्कत नहीं। क्या कहना चाह रहा है इसका पहले हमें फिगर बनाना पड़ेगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बढ़िया क्वेश्चन। फिगर नहीं दिया है क्वेश्चन में, फिगर हम लोग बनाएँगे। कह रहा है, बात समझो क्या कहना चाह रहा है, मैं एक बार बनाता हूं फिगर फिर समझा दूँगा कि एक तो खंबा है, ठीक, यही तो कहा, ठीक, लड़की जो है वो बल्ब के लगे खंबे के आधार से, इसके आधार से परे, आधार से परे मतलब आधार से दूर की तरफ कहां जा रही है, एक सड़क पे जा रही है, ये तो लिखा है 1.4 मीटर चल रही है। मान लो यहां पर एक सड़क है, ठीक, इधर से लड़की क्या कर रही है, वो जा रही है, ठीक, ये हमारे पास एक खंबा है, इस खंबे की हमें लंबाई दी गई है, खंबे के आधार से परे 1.2 मीटर चाल से चल रही है, बल्ब भूमि से 3.6 मीटर की ऊंचाई पर लगा। मतलब समझो क्या, अगर हम बेसिक भाषा में बताएँ, जैसे अगर सड़कों पे देखोगे गवर्नमेंट के द्वारा जो लाइट नहीं लगाई जाती है, जो बल्ब लगे होते हैं रास्ते में, खंबे पर एक ऊपर बल्ब लगा होता है, गवर्नमेंट लगा देते हैं, स्ट्रीट लाइट जिसे बोलते हैं, तो ऐसे ही एक खंबा है, इस खंबे पर कोई एक लाइट लगी है, ठीक, इस खंबे की जो हमारे पास यहाँ से जो नीचे से ऊपर तक के बल्ब की ऊंचाई दी गई वो 3.6 सेंटीमीटर दी गई है। ये 3.6 मीटर का मतलब कि एक प्रकार से खंबा है, क्योंकि बल्ब जो लगा होगा वो ऊपर लगा होगा। यहां से लड़की जा रही है, लड़की की चाल कितनी दी गई है, 1.2 सेंटीमीटर, 2 मीटर पर सेकेंड की चाल से, मतलब जो लड़की चल रही है वो एक सेकेंड में 1.2 मीटर चल जाती है, ठीक। कह रहा है 90 सेंटीमीटर लंबाई की लड़की है, ठीक है, यदि बल्ब की हमारे पास भूमि से 3.6 सेंटीमीटर की ऊंचाई दी गई तो 4 सेकेंड बाद, तो यहां से जब चली तो 4 सेकेंड बाद मान लिया लड़की कहीं पहुँच गई होगी, यहाँ तक मान लेते हैं पहुँच गई होगी, 4 सेकेंड बाद लड़की मान लिया यहाँ तक पहुँच गई होगी। इस लड़की की जो हमारे पास ऊंचाई दी गई है, मतलब लंबाई दी गई, वो 90 सेंटीमीटर की दी गई है, लिख दिया 90 सेंटीमीटर की हमारे पास लड़की दी गई है।
तो कह रहा है उस लड़की की छाया की लंबाई कितनी होगी, मतलब जो ये लड़की जा रही थी ना, इस लड़की पर जब पीछे से लाइट पड़ी तो इसकी जो ये छाया आगे साइड बनेगी, इसकी ये लंबाई पूछ रहा है, मतलब कि कुछ इस प्रकार का सिनेरियो है। ठीक, ये बात कहना चाह रहा है। मैं एक बार फिर से रिपीट करता हूं क्या कहना चाह रहा है क्वेश्चन। देखो ये फिगर बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि फिगर ही बनाएंगे तभी हमें समझ में आएगी चीजें। ये मान लिया मैंने ए, ये बी, ये सी, इसको कुछ भी मान लो पी और क्यू मान लिया। देखो हमारे पास ए बी क्या है, खंबा, और पी क्यू क्या है, लड़की। ये लिख दे तो कंफ्यूजन नहीं होगा, वैसे कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, लिख देता हूं फिर भी। देखो कह रहा था 90 सेंटीमीटर लंबाई की एक लड़की है जो बल्ब लगे एक खंबे के आधार से, ये बल्ब लगा एक खंबा था ए बी, इसकी लंबाई 3.6 मीटर हमें दी गई थी। लड़की जो थी वो इसके आधार से परे, मतलब आधार से परे क्या कर रही थी, आधार से परे 1.2 मीटर पर सेकंड की चाल से चल रही थी। यहाँ आधार से दूर की ओर क्या कर रही थी, 1.2 मीटर पर सेकंड की चाल से जा रही थी। ये लड़की जा रही है मान लिया 1.2 मीटर की सेकंड की चाल से। फिर 4 सेकंड पश्चात यहां पर जब ये इतना चल गई, यहां तक आ गई, मान लिया 4 सेकंड पश्चात की बात कर रहे हैं, यहां से ये पूरा क्या है, 4 सेकंड पश्चात या 4 सेकंड बाद, ठीक, 4 सेकंड पश्चात ये बिंदु क्यू पर मान लिया पहुंच गई। इस बिंदु क्यू पर जब वो पहुंच गई तो बल्ब की जो यहां से रोशनी इस पे पड़ी तो इसकी जो छाया बनी, ये छाया है, इधर वाला जो पार्ट है ये छाया है एक प्रकार से, इसकी परछाई जो है, तो ये छाया जो बनी, इस छाया की लंबाई हमें ज्ञात करनी, मतलब क्यूसी की लंबाई हमें ज्ञात करनी है। क्वेश्चन क्लियर हुआ कि कहना क्या चाह रहा था क्वेश्चन, तो क्यूसी की लंबाई हमें क्वेश्चन में ज्ञात करनी है। पढ़ने से लग रहा था ना कि थोड़ा हाइट एंड डिस्टेंस का है, लेकिन क्वेश्चन बहुत आसान है, बस क्वेश्चन का जो फिगर था वो हमें समझना बहुत इंपॉर्टेंट था, इसलिए मैंने ये क्वेश्चन लिया था। उदाहरण का क्वेश्चन है, दिया गया है सोल्यूशन, वैसे मैं आराम से आपको क्लियर हो जाएगा। देखो क्या हो रहा है, यहां पर हमें क्या करना होगा, त्रिभुज की समरूपता यूज करनी पड़ेगी। मतलब दो त्रिभुज अगर हम समरूप दिखा देंगे तो काम हो जाएगा, क्योंकि दो त्रिभुज यहां पर बनना है। आप एक बार ध्यान से देखो तो एक त्रिभुज ए बी सी बनना है, ये भी समकोण त्रिभुज है, 90 डिग्री है, खंबा लंबा हमारा सीधा पड़ा हुआ है। फिर ये लड़की वाला जो है पी क्यू सी, ये भी हमारे पास कैसा है, समकोण त्रिभुज है। तो ये दो समकोण त्रिभुज तो बन रहे हैं। अगर इस त्रिभुज को, इस बड़े वाले त्रिभुज को इस छोटे वाले त्रिभुज के साथ हम समरूप दिखा दें, इनकी भुजाओं का अनुपात ले लें, तो ये हम लंबाई ज्ञात कर सकते हैं, क्योंकि इसकी भुजाओं, इस ये भुजा नीचे वाली इस भुजा के अनुपात के साथ, ये भुजा इस भुजा के साथ अनुपात बराबर कर लेंगे तो ये क्यूसी की लंबाई आ जाएगी। कैसे, देखो बात समझो, अब मैं समझाना की ये ये जो क्यूसी है ना, इस क्यूसी को मैं एक्स मान लेता हूं कि हमारे पास ये एक्स मीटर की कुछ लंबाई रही होगी। फिर मैं स्टार्ट करता हूं। देखो अब ध्यान से समझना कैसे समरूप इसको साबित कर सकते हैं। समरूप एक कंडीशन से साबित कर सकते हैं। अगर हम यहां पर क्या करें, देखो ये कोण और ये कोण तो बराबर है, एक कोण तो बराबर है, कोण बी और कोण क्यू बराबर, दोनों त्रिभुजों की बात कर रहे हैं, कौन से, पी ए बी सी। मैं लिख देता हूं एक बार, त्रिभुज ए बी सी तथा त्रिभुज कौन सा, तू दूसरा कौन सा है, एक ए बी सी बड़ा वाला है, एक पी क्यू सी, त्रिभुज पी क्यू सी से। समझने की कोशिश करना अब आराम से। हम्म ये देखो कोण जो बी है वो कोण क्यू के बराबर है, लिखते हैं कोण बी जो है वो कोण क्यू के बराबर है। एक कोण तो बराबर कर लिया हमने कि कोण बी जो है वो सर कोण क्यू के बराबर है, एक कोण तो बराबर हो गया। एक कोण अगर और बराबर कर दे तो समरूप हो जाएंगे, क्योंकि एंगल एंगल समरूपता से, भुजा आए कोण कोण समरूपता से। एक कोण और बराबर है, कौन सा, ये कोण सी। अगर कोण सी आप देखो तो ये बड़े वाले त्रिभुज में भी है और छोटे वाले त्रिभुज में भी है, ये उभयनिष्ठ कोण है हमारे पास। कोण सी जो है वो उभयनिष्ठ है, ये बड़े वाले त्रिभुज में भी स्थित है और छोटे वाले त्रिभुज में भी स्थित है। तो यहां से हम लिख सकते हैं कि कोण कौन सा, एक ए सी बी, ए सी बी बराबर है कोण कौन से कोण के, पी सी क्यू के, पी सी क्यू के। क्यों कोण बराबर है, क्योंकि उभयनिष्ठ कोण है। कौन सा कोण है, उभयनिष्ठ कोण। इसको हम लिख देते हैं ब्रैकेट में उभयनिष्ठ कोण, क्योंकि इसमें लैंग्वेज लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है। ये समकोण है, ठीक। कोण बी कोण क्यू के बराबर है और ए सी बी जो है वो पी सी क्यू के बराबर है, क्योंकि सी कोण जो है वो बड़े वाले त्रिभुज में भी स्थित है, छोटे वाले त्रिभुज में वो स्थित है। तो दोनों कोण क्या हो जाएगा, दोनों जगह हमारे दोनों त्रिभुज में स्थित है, तो मतलब कि कैसा हो जाएगा, हमारे पास उभयनिष्ठ कोण हो जाएगा। अगर ये दोनों कोण बराबर है तो हम यहां से लिखेंगे अतः कोण कोण समरूपता से, कोण कोण, क्योंकि दो कोण से ही अपनों का काम चल जाएगा, हमने प्रमेय पढ़ी है अभी, समरूपता से जो त्रिभुज हो गए वो क्या होंगे, समरूप होंगे। त्रिभुज कौन से, त्रिभुज हमारे पास एक बड़ा वाला ए बी सी समरूप होगा त्रिभुज पी क्यू सी के। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर दोनों कोण समरूप हो गए तो यहां पर हम क्या कह सकते हैं कि दोनों कोणों के संगत भुजाओं का अनुपात जो होगा वो बराबर होगा। ये हमने इस प्रमेय में अभी देखा कि अगर ये संगत भुजाएं बराबर हैं तो भी हमारे पास क्या होते हैं, समरूप होते हैं। अगर समरूप हैं तो संगत भुजाएं बराबर होंगी। दोनों बातों का मतलब एक ही है। तो यहां से संगत भुजाएं बराबर करते हैं, क्योंकि संगत भुजाएं अगर हम बराबर करेंगे तभी एक्स का मान निकलेगा। देखो ये ये दूरी, ये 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 दूरी हम ये हम निकाल सकते हैं। देखो आपको पता है कि ये एक दशमलव मीटर पर, एक दशमलव दो मीटर पर सेकेंड की चाल से चल रहा है, चार सेकेंड बाद कितनी दूरी चल जाएगा तो बी क्यू हम निकाल सकते हैं। देखो अगर हम यहां से देखें, माना है कि एक दशमलव दो सेकंड लड़की की चाल हमें दी गई है, चाल हमें कितनी दी गई है, चाल हमें यहाँ पे दी गई है एक दशमलव दो मीटर पर सेकेंड और चार सेकेंड, समय कितना दिया गया है, समय हमें दिया गया है चार सेकेंड का। तो क्या हम दूरी नहीं निकाल सकते हैं कि ये बी क्यू दूरी कितनी होगी, बी से क्यू तक की। इस जगह से जब खंबे से लड़की चलना प्रारंभ करती है तो क्यू तक आती है, तो हम आराम से दूरी निकाल सकते हैं चार गुणे एक दशमलव दो, मतलब कि चार दशमलव आठ कितनी हो जाएगी, मीटर में आएगी, मीटर पर सेकंड चल रहा है तो ये मीटर में आ जाएगी। तो लड़की जब हमारे पास इस क्यू पॉइंट तक आती है तब तक कितनी दूरी ट्रेवल कर जाती है, चार दशमलव आठ मीटर की। तो इस भुजा का यहां पे हम अनुपात ले लेंगे, ये पूरी भुजा का इस छोटे वाले के साथ, फिर इस भुजा का अनुपात ले लेंगे इसके साथ, तो हमारे पास काम हो जाएगा। आराम से हम निकाल सकते हैं कि ये एक्स हमारे पास क्या होने वाला है। अब देखो मैं लिखता हूं यहां से किस भुजा का, बड़े वाले त्रिभुज की नीचे वाली भुजा, या ये इसकी ये वाली बड़े भुजा ले लेते हैं, ए बी और पी क्यू। ए बी बटे पी क्यू जो होगा, संगत भुजाओं का अनुपात ले रहे हैं, इस त्रिभुज की ये भुजा, इस त्रिभुज की ये भुजा, इस त्रिभुज की बड़ी वाली भुजा और मतलब बड़े वाले त्रिभुज में बड़ी वाली भुजा और छोटे वाले त्रिभुज में ये नीचे वाली भुजा, तो ये वाली कौन सी है, बी सी, और बटे में क्या हो जाएगा, क्यू सी। ठीक, बस ये दोनों भुजाओं का अनुपात ले लो, इसी से काम हो जाएगा, तीसरी लेने की जरूरत नहीं है क्योंकि एक ही एक्स का मान निकालना इसी से निकल आएगा। तो ए बी कितना दिया गया, तीन दशमलव छह सेंटीमीटर, इधर मैं लिखता हूं ए बी बराबर है तीन दशमलव छह सेंटीमीटर, और हमारे पास क्या है, पी क्यू, पी क्यू हमारे पास कितना है, नब्बे सेंटीमीटर, ए बी और पी क्यू, तो पी क्यू हमारे पास है नब्बे सेंटीमीटर, दोनों सेंटीमीटर में है। और उसके अलावा चलते हैं फिर हमारे पास बी सी, तो बी और सी कितनी हो जाएगी, ये दूरी कितनी है चार दशमलव आठ, ये एक्स, तो इसको लिख देते हैं चार दशमलव आठ प्लस का एक्स। नीचे हमारे पास क्या है, क्यू सी, जो हमें ज्ञात करनी है वो हमारे पास है एक्स। ये समझ गए ना, चार दशमलव आठ प्लस एक्स क्यों हुई, क्योंकि इतनी दूरी चार दशमलव आठ है, इतनी हमने एक्स मानी है, तो सिंपल चार दशमलव आठ प्लस एक्स हो गई। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। अब सीधी सी बात यह है कि ये हमारे पास काय में है, मीटर में है, ठीक, ये हमारे पास दोनों सेंटीमीटर में है। ऐसा करते हैं इनको भी मीटर में कर लेते हैं ना, दस से भाग करके इनको भी मीटर में कर लेते हैं, तो ऊपर इसको भी मीटर में कर लेते हैं, इसको लिख लेते हैं जीरो दशमलव तीन छह और इसको लिख लेते हैं जीरो दशमलव नौ, ठीक, सबको मीटर में कर लिया, फोर दशमलव चार दशमलव आठ प्लस एक्स बटे एक्स। अब ये दशमलव हटाया, ये दशमलव हटाया, नीचे एक जीरो लग जाएगा, तो नौ नौ चौक छत्तीस और नौ दाम नब्बे, ठीक, ये हो जाएगा। इधर कर लेते हैं इसको, फोर एक्स हो गया, ये हो गया अड़तालीस और प्लस का टेन एक्स, ठीक। निगेटिव आएगी क्या, ऐसे तो निगेटिव आ जाएगी वैल्यू, फोर एक्स माइनस का सिक्स एक्स, निगेटिव सेंटीमीटर दी गई है क्वेश्चन में, सेंटीमीटर थी ये मीटर थी, ये मीटर तो नहीं थी, भूमि से तीन दशमलव छह मीटर, ये मीटर होगी यार, सेंटीमीटर नहीं होगी ये, ये गलत है, क्योंकि खंबा की ऊंचाई तो, बल्ब की ऊंचाई तो बड़ी होगी यार ना, लड़की से तो बड़ी है ना, खंबा कितना बड़ा लिया, ये नब्बे सेंटीमीटर, तीन दशमलव छह सेंटीमीटर होगा, नहीं इसको थोड़ा देख लेना एक बार, चेक कर लेना। वैसे ही हमें लग रहा है ये हमारे पास कितनी है, इसको मैं लिख देता हूँ सही से, कुछ कोई मिसप्रिंट लग रहा है मुझे इसमें, ये तीन दशमलव छह मीटर होगी, ठीक, तीन दशमलव छह मीटर होगी, तो इसको मैं फिर से लिख देता हूँ यहाँ पर, वो मिसप्रिंट है बेटा, सही कर लेना उसे। अब ये तीन दशमलव छह मीटर, ये भी मीटर में, इसको नब्बे सेंटीमीटर को मीटर में कर लेते हैं, ठीक, तो ये तीन दशमलव छह और ये हो जाएगी जीरो दशमलव नौ, ठीक, क्योंकि हमें पता है अगर ये नब्बे सेंटीमीटर है तो इसे हम जीरो दशमलव नौ मीटर लिख सकते हैं। अब सब मीटर में हो गई तो मीटर में आंसर आ जाएगा, प्लस एक्स बटे एक्स, दशमलव हटा लो, नौ एकम नौ, नौ चौको छत्तीस, तो ये आ गया फोर एक्स इक्वल टू चार दशमलव आठ प्लस एक्स, एक्स को इधर ले आओ तो four x minus x equal to चार दशमलव आठ, ये थ्री एक्स बराबर आ जाएगा चार दशमलव आठ, एक्स बराबर आ जाएगा तीन एकम तीन, तीन छाक अठारह, एक दशमलव छह मीटर। मतलब जो परछाई होगी वो मीटर में निकल के आ जाएगी एक दशमलव छह मीटर, ठीक है। तो मतलब लड़की की जो परछाई बन रही है वो एक दशमलव छह मीटर की बन रही है। बढ़िया क्वेश्चन था क्योंकि इसका फिगर बहुत इंपॉर्टेंट था और हमें दो त्रिभुज यहाँ पर हमें पता नहीं था क्या करना है, हमें दो त्रिभुज समरूप दिखाने थे कि पी क्यू सी जो है वो ए बी सी के समरूप है। अगर समरूप हम दिखा देंगे तो संगत भुजाओं का अनुपात, क्योंकि भुजाई से काम चलेगा, कोण लेने से कोई फायदा नहीं, हमें तो ये भुजा ज्ञात करनी है ना, तो भुजाओं का अनुपात बराबर दिखाना होगा। तो हमने इन भुजाओं का इस भुजा के साथ अनुपात बराबर किया और एक्स का मान निकाल लिया, ठीक है। एक बार चेक कर लेना, इसमें मिसप्रिंट था, तीन दशमलव छह मीटर ही है शायद, ncert मेरे पास रखी भी नहीं है अभी फिलहाल में, देख लेना आप, चेक कर लेना। वैसे तीन दशमलव छह मीटर मैंने क्वेश्चन देखा था शायद। चलिए करते हैं अगले क्वेश्चन की बात, ठीक है, क्लियर है सभी को ये क्वेश्चन। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन फिर से हमारे पास जो देखेंगे आकृति पर आधारित एक क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है। देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है कि आकृति तीन दशमलव छह दशमलव तीन छह में क्यू आर बटे क्यू एस, कौन है क्यू आर भाई, देख लेते हैं, समझ लेते हैं पहले फिगर को। क्यू आर बटे क्यू एस, क्यू आर हमारे पास कहाँ है, क्यू आर तो ये बड़ा वाली भुजा है, ठीक, और क्या है क्यू एस नीचे वाले त्रिभुज की भुजा है, ठीक, क्यू टी, क्यू टी ये वाली बड़ी भुजा बटे पी आर, पी आर मतलब कि इस वाले त्रिभुज पी आर, हाँ यही वाली, ये वाली हमारे पास भुजा, अनुपात बराबर है, कोण एक कोण दो के बराबर है, ये कोण एक जो है वो कोण दो के बराबर है, ये कोण जो एक है ये कोण दो के बराबर है, मतलब इस त्रिभुज की बात हो रही, कोण एक कोण दो कहां मिलेगा, किस त्रिभुज में, ये रेड से जो बना है इसमें देखो तो कोण एक जो है वो कोण दो के बराबर है, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। तो दर्शाना है त्रिभुज P Q S, P Q S ये छोटा वाला त्रिभुज, T Q R, T Q R बड़ा वाला, ठीक है। ये छोटा वाला त्रिभुज जो ये बड़ा वाला सबसे त्रिभुज बनना है, सबसे छोटे वाला त्रिभुज को सबसे बड़े वाले त्रिभुज के हमें समरूप दिखाना है। कह रहा है कोण एक कोण दो के बराबर है, और दूसरी बात इन भुजाओं का अनुपात भी दे रखा है कि इन भुजाओं का अनुपात बराबर है, जो भुजाएं दे रखी है भुजाओं की बात कर लेंगे। अच्छा एक चीज आपको याद है जो नाइन्थ क्लास में, नाइन्थ के तो पाप आप लोगों के बाकी होंगे, वो तो सारी चीज भूल गए होंगे, लेकिन भूल गए होगे तो कोई दिक्कत नहीं है वैसे, अब भूल गए होगे तो अब याद कर लेना कि अगर कोई दो त्रिभुज है, मान लो ये हमारे पास है, अरे दो क्या एक ही त्रिभुज से काम होना है, ए बी सी एक त्रिभुज है, अगर ये ए बी बराबर ए सी है, ये दोनों भुजाएं बराबर है, ये भुजा इस भुजा के बराबर, तो इनके सम्मुख कोण भी बराबर होते हैं, मतलब ये कोण जो होगा वो ये कोण के बराबर होगा, इस भुजा के सम्मुख ये कोण, इस भुजा के सम्मुख ये कोण, तो कोण बी जो होगा वो कोण सी के बराबर होगा। या ये कह दो कि ये कोण बराबर है, बी और सी कोण बराबर है, तो ये दोनों भुजाएं बराबर होंगी, ए बी जो ए सी के बराबर होंगी। ये प्रमेय पढ़ी थी सब लोगों ने नाइन्थ क्लास में, नहीं पढ़ी थी तो याद रखना कि अगर दो भुजाएं हमारे पास किसी त्रिभुज में बराबर है, ठीक, तो उन दोनों भुजाओं के जो सम्मुख कोण होते हैं वो बराबर होते हैं, या दो सम्मुख कोण अगर बराबर, ये दो कोण बराबर है तो इनकी सम्मुख भुजाएं बराबर होती है, ये दो कोण बराबर है तो इसके सम्मुख भुजा ये, इस कोण के सम्मुख भुजा ये, ये बराबर होती है। इसका उपयोग यहां पर होना है। देखो कैसे, क्वेश्चन में पहले देखते हैं क्या दिया है। क्वेश्चन में हमें दिया है, लिखते हैं दिया है, क्या दिया है हमें, दिया है कि कोण एक जो है बराबर है कोण दो के। अब सीधी सी बात समझना, मैंने रेड से बना भी रखा है। कोण एक अगर कोण दो के बराबर है तो कोण दो के सामने वाली भुजा ये वाली भुजा, ठीक, कोण एक के सामने वाली भुजा ये वाली भुजा, ठीक, इसी त्रिभुज की बात हो रही है जो हमारे पास पी क्यू आर है, ठीक, याद रखना पी क्यू आर। तो ये हमारे पास पी क्यू जो होगा वो पी आर के बराबर होगा, क्योंकि कोण दो के सामने वाली भुजा पी क्यू और कोण एक के सामने वाली भुजा पी आर। ध्यान से देखना, ये इस भुजा को ना कर देना पी एस को, क्योंकि कोण कहां से बनना है, ये पी आर वाले से। तो पी क्यू जो होगा, अतः पी क्यू जो होगा वो पी आर के बराबर होगा। इसको समीकरण एक दे दिया। पहली चीज ये दी थी, इससे ये कंक्लूजन निकला। दूसरी क्या दे रखी, एक ये चीज दे रखी, क्या दिया है, सेकंड पॉइंट डाल देते हैं। पहला पॉइंट लिखा है, इसी में दिया हुआ का सेकंड पॉइंट डाल देते हैं कि क्यू आर बटे क्यू एस बराबर है क्यू टी बटे पी आर के।
पहला काम तो ये करो, जो ये पी आर है इस पी आर की जगह पी क्यू रखो, क्योंकि पी आर से पी क्यू बराबर है तो इसकी जगह ये रख दो पहले तो। अब लिख दो, अब सीधे स्टार्ट करते हैं। पी आर बटे Q S equal to Q T बटे पी आर किसके बराबर है, पी क्यू के, तो हमने यहां पर पी क्यू लिख दिया, या क्यू पी लिख दो कोई दिक्कत नहीं, पी क्यू लिख दो कोई दिक्कत नहीं। इतनी बात तक तो हम पहुंच गए जो क्वेश्चन में दिया था, इसको इसके बराबर करके, इसको इसके बराबर करके, ठीक, यहां तक आ गए। अब हमें किसको त्रिभुज को समरूप दिखाना है, अब उस त्रिभुज पे चलते हैं, इसको हटाते हैं, अब इसको हटाओ, देखो समझो, कह रहा है कि पी क्यू एस कौन सा त्रिभुज है, पी क्यू एस, एक तो ये है पी क्यू एस, ये वाला मैंने रेड से बना दिया, दूसरा एक और ले लेते हैं ब्लू से बना दो, T Q R, T Q R मतलब कि ये बड़ा वाला, ठीक। अब इस त्रिभुज को हमें समरूप दिखाना है, तो समरूप कैसे दिखाया जा सकता है, क्यू आर बटे क्यू एस, अच्छा क्यू आर बटे क्यू एस, अच्छा बड़े वाले त्रिभुज की बड़ी वाली भुजा और छोटे वाले त्रिभुज की ये वाली भुजा, नीचे वाली क्यू एस, मतलब क्यू आर जो क्यू एस है वो क्यू टी और पी क्यू, क्यू टी हमारे पास कहाँ है, क्यू टी और हमारे पास P Q, P Q, P Q, Q T और पी क्यू, मतलब दो भुजाएं तो बराबर हमने कर दी, हो तो गया बस। देखो कैसे, बात समझो, यहां पे जो हमने ये नीचे लिखा हुआ है, सॉरी जो हमने ये लिखा है क्यू आर बटे क्यू एस, क्यू आर और क्यू एस कहां पे है, क्यू आर ये बड़े वाले त्रिभुज की भुजा, इसी में जो हमारे पास छोटी वाली भुजा है, छोटा वाला त्रिभुज जो है इसकी क्यू एस, इन दोनों भुजाओं का अनुपात, बड़ी वाली ये हमारे पास त्रिभुज की क्यू टी भुजा और छोटे वाले की पी क्यू भुजा ये वाली, तो इन दोनों भुजाओं का संगत भुजाओं का अनुपात बराबर है, मतलब दो भुजाएं तो बराबर कर दी। अगर ये दो भुजाएं हमारे पास बराबर है तो दो भुजाएं बराबर हो और अगर एक कोण बराबर हो तो भुजा कोण भुजा समरूपता लग सकती है। तो दो भुजाओं का अनुपात तो बराबर कर दिया, एक कोण बराबर करना है, वो कोण हमें पहले दे रखा है, कोण एक जो है वो कोण दो के बराबर है, तो यहां से हमें पता है कि ये कोण एक जो है ये कोण दो के बराबर है, लेकिन इसका उपयोग हम नहीं करेंगे। हम किसका उपयोग करेंगे, क्योंकि कोण एक जो है ये दोनों त्रिभुज में उभयनिष्ठ है। देखो टी क्यू आर में भी और पी क्यू एस में भी, क्योंकि इन्हीं को दिखाना है, P Q S, P Q S और T Q R, T Q R, इन दोनों त्रिभुजों में ये कोण एक जो है वो उभयनिष्ठ है। देखो यहां से आप पी क्यू आर बनाओगे, ठीक, पी क्यू आर नहीं, कौन सा है हमारे पास, P Q S, P Q S बनाओगे ये वाला, और T Q R, T Q R बनाओगे, तो दोनों में यहीं से जाना है। कोण एक हमारे पास क्या है, समरूप, और कोण एक अगर हमारे पास समरूप है, ए, कोण एक हमारे पास उभयनिष्ठ है, तो हमारे पास दो भुजाओं का अनुपात बराबर है, एक कोण बराबर है, तो भुजा कोण भुजा समरूपता से हम इसको भी क्या दिखा देंगे, समरूप है, वही दिखाना है। लिखते हैं। अब हमें पता है कि कोण एक जो है वो क्या है, ये कोण पूरा लिख देते हैं, P Q S, P Q S बराबर है कोण टी क्यू आर के, उभयनिष्ठ कोण है, लिख दो, जरूर लिखा ब्रैकेट में। देखो इन क्वेश्चंस में सबसे बड़ी बात यह है कि आप क्या करोगे, जो ये लिखने का तरीका है इसको याद नहीं करना है। आप, मैं ये देखो कि मैं किस तरीके से लिख रहा हूं कि पहले क्या दिया होता है, उससे क्या कंक्लूजन निकल रहा है, फिर जो क्वेश्चन में दिया उससे जो कंक्लूजन निकल रहा है, जो कोण बराबर है कोण बराबर करो, क्यों बराबर है वो भी साइड में लिखो, और फिर उसके अकॉर्डिंग आप समरूप उसको दिखाओ। आप इसी पैटर्न से लिख के आओ, क्योंकि बहुत बच्चों का ऐसा हो जाता है उन्हें क्वेश्चन आता है, सब समझ में आ गया कि यहाँ पे हमें सर दो कोण बराबर, या हमने दो कोण बराबर कर दिए, हम आराम से समरूप दिखा सकते हैं, हमें पता है ये दो कोण बराबर होते हैं, लेकिन लिखने का तरीका नहीं पता है कि किस तरीके से उसे लिख के आए। तो लिखने का तरीका बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो तो आपको ये थोड़ा जानता है एग्जामिनर कि आपको आता था या नहीं आता था, वो तो वो जो कॉपी पे लिखा देखेगा उसी के अकॉर्डिंग आपको चेक करेगा कि आपकी कितनी नॉलेज है। तो लिखना बहुत प्यारा, बहुत अच्छे से लिख के आना, प्रॉपर विधिवत लिख के आना कि एक बार में पढ़ के उसे सब समझ में आ जाए। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे उभयनिष्ठ दिखाया, कहीं अलग ढूंढना है वो दूसरे पेज पे कि कोण लिखा है, तो वो ज्यादा फ्रस्ट्रेट हो जाएगा और फिर मार्क्स नहीं देगा, फिर कट कर देगा मार्क्स आर्क्स, ठीक है। इसलिए सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि लिखने का तरीका जो होगा वो बहुत अच्छा होना चाहिए। अब हमें पता है कि इन दो भुजाओं का अनुपात भी बराबर है, एक कोण बराबर है, दोनों भुजाओं के अंतर्गत वाला कोण बराबर है, तो कौन सी समरूपता लग सकती है, हम लिखेंगे अतः भुजा कोण भुजा समरूपता से क्या हो जाएगा, अतः भुजा कोण भुजा समरूपता से हम कह सकते हैं दो भुजाएं कोण बराबर हैं, तो त्रिभुज, कौन सा त्रिभुज, वही जो हमारे पास हमें सिद्ध करना था, पी क्यू एस समरूप है किसके, टी क्यू आर के। बस यही प्रूफ करना था, बस इतना ही क्वेश्चन। देखो एक एक पेज के हैं, लेकिन क्वेश्चन में जो देखो कोई क्वेश्चन थोड़ा कंफ्यूजिंग इस वजह से हो गया, एक ये भी एक लाइन खींच रखी है, एक ये फिगर खींच रखा, दो तीन फिगर में थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन थोड़ा एक बार ध्यान से देखोगे जब भी किसी क्वेश्चन में, देखो मैं अभी भी करा रहा हूँ जो क्वेश्चन, उनमें किसी भी क्वेश्चन में तुम्हें डाउट लगे, ऐसा लगे कि सर इसको एक बार दोबारा एक्सप्लेन कर दीजिए, दोबारा एक्सप्लेन कर दीजिए, क्योंकि अभी ये क्लास जो है वो रिकॉर्डेड ही रहेगी, मैं किसी का कमेंट देख ही नहीं रहा हूँ, तो अगर किसी को लगे कि ऐसा है कि सर दोबारा इसको एक्सप्लेन कर दिए, तो आप, आपके पास पूरी टेक्नोलॉजी है, आप दो सेकंड पीछे करो, पांच सेकंड दस मिनट पीछे करो और फिर से एक बार रिवाइज करो। दूसरी बार रिवाइज करोगे तुम्हें पक्का समझ में आ जाएगा, ये गारंटी है, क्योंकि एक बार से दोबारा तुम देखोगे मैं सारी चीजें बता दूंगा, उस सारी चीजें आपको मिल जाएंगी जो आप ढूंढ रहे थे, ठीक है। तो दोबारा एक बार बैक करके देख लेना, जरूर आपको क्लियर हो जाएगा अगर किसी क्वेश्चन में ऐसा लगता है कि सर इसको रिपीट करना चाहिए, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अब इस क्वेश्चन के तरीके का ही अगला एक क्वेश्चन हमने लिया हुआ है, जैसे ये आकृति सिक्स पॉइंट थ्री सेवन में है, अगला पार्ट है। मैंने ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन लिए ताकि सारे टाइप के क्वेश्चन की प्रैक्टिस हो जाए।
कह रहा था कि ये त्रिभुज ए बी ई जो है वो सर्वांगसम है ए सी डी के। देख रहे हैं, सर्वांगसम का साइन है, सिंगल साइन समरूप का, इक्वल के साथ ऊपर समरूप लग जाए, सर्वांगसम है, मतलब कि कोण बराबर होंगे, अनुपात नहीं बराबर है, वो भुजाएँ बराबर होंगी। यहाँ जैसे समरूप में क्या होता है, भुजाओं का हम अनुपात लेते हैं संगत भुजाओं का, सर्वांगसम में क्या होता है कि सीधे भुजाएँ ही बराबर होती हैं। ठीक, तो दर्शाइए कि ये कोण हमारे ये त्रिभुज जो है वो समरूप है। कौन से त्रिभुज सर्वांगसम है, देख लेते हैं भाई फिगर इनका, कहां पे सर्वांगसम है। ए बी ई कहां है भाई, A B E, A B E ये त्रिभुज, ये त्रिभुज जो है ए बी ई, ये हो गया ए बी ई रेड से। एक और बना लेते हैं, कौन सा है दूसरा, A C D, A C D. अच्छा, ये जो ब्लू और रेड से जो बने ये दोनों सर्वांगसम है। अच्छा, अगर दो त्रिभुज सर्वांगसम है तो क्या क्या कंक्लूजन निकाल सकते हैं, पहले उसकी बात कर लेते हैं, फिर आगे चलेंगे। ये सर्वांगसम है तो हमें दिया है, लिखते हैं पहले दिया है, जो जो चीजें हमें पता हो जा सकती हैं इस चीज से, इस लाइन से जो चीजें पता हो सकती हैं वो पहले लिख लो। ए बी ई क्या है, सर्वांगसम है त्रिभुज ए सी डी के। अगर ये सर्वांगसम है तो संगत भुजाओं जो होंगे, अनुपात नहीं, संगत भुजाएँ ही बराबर होंगे और संगत कोण भी बराबर होंगे। हम भुजाओं से ही काम चला लेंगे, क्यों कोण बराबर करें। A D E, A D E कहां पे है, ए डी ई ये छोटा वाला त्रिभुज, और A B C, A B C बड़ा वाला त्रिभुज, भुजाओं से काम चल जाएगा, देखते हैं। अब अगर हम इनकी भुजाओं की बात करें इस त्रिभुज में ए बी ई में, तो ए बी ई में ये ए बी भुजा जो होगी वो ए सी भुजा के बराबर होगी, क्योंकि इस त्रिभुज, ये रेड वाला त्रिभुज और ब्लू वाला त्रिभुज सर्वांगसम है। सर्वांगसम है मतलब संगत भुजाएँ क्या है, बराबर। तो इसकी संगत भुजा ये और इसकी संगत भुजा ये बराबर है, मतलब कि हमारे पास क्या हो जाएगा, ए बी जो है वो बराबर है ए सी के। पहली बात तो ये, इसको समीकरण एक दे देते हैं। दूसरा क्या हो सकती है, एक एडी जो होगी छोटी वाली भुजा, वो हमारे पास इसकी छोटी वाली भुजा ए ई, ये रेड वाले में ये वाली, ये छोटी वाली भुजा, और ये ब्लू वाले में ये छोटी भुजा एडी और ए ई बराबर होंगी। तो यहां पर लिख देते हैं एडी जो होगा वो बराबर होगा ए ई के, समीकरण दो। तीसरी भुजा भी वैसे बराबर होगी, लेकिन दो ही से हमें लग रहा काम चल जाएगा। डीसी भुजा जो होगी वो बराबर होगी बीसी के, ये डीसी नीली वाली जो भुजा है वो बीसी के बराबर होगी। तीनों भुजाएँ बराबर होंगी, तीनों कोण बराबर होंगे, लेकिन दो से काम चल जाएगा, देखना भी। सर्वांगसम से हमने इतनी चीज निकाल दी। अब हमें समरूप किसको दिखाना है, ए डी ई समरूप है त्रिभुज ए बी सी के, ठीक। अब इसको मैं हटा रहा हूं, ये दोनों जो सर्वांगसम वाले होते हैं वो हटा रहा हूं। अब जो समरूप दिखाने उनकी मैं थोड़ा फिगर दिखा देता हूं। ए डी ई, ए डी ई मतलब ये वाला छोटा वाला त्रिभुज, समझ रहे हो, छोटा वाला, ठीक। और दूसरा हमारे पास कौन सा है, दूसरा हमारे पास है ए बी सी जो बड़ा वाला है, ये, इसके साथ समरूप दिखाना है।
ठीक, कोई दिक्कत नहीं। एक काम करते हैं, समीकरण एक व दो को डिवाइड करो तुम, समीकरण एक भागित समीकरण दो, क्या होगा, जिससे ए बी बटे ए डी, ए डी बराबर होगा ए सी बटे ए ई के। ए बी बटे ए डी का जो अनुपात है वो ए सी बटे ए ई के अनुपात के बराबर आ गया। अब देखो ए डी और ए सी है कहाँ, ये ए बी और ए डी, देखो ए बी बड़े वाले त्रिभुज की भुजा है, ए डी छोटे वाले त्रिभुज की भुजा है, संगत भुजाएं हैं इस त्रिभुज में दोनों के, इस त्रिभुज और बड़े वाले त्रिभुज में दोनों संगत भुजाएं ए बी और ए डी, इनका अनुपात बराबर है किसके, ए सी और ए ई के। बड़े वाले त्रिभुज में ए सी वाली भुजा और छोटे वाले त्रिभुज में ए ई भुजा के अनुपात के बराबर है। मतलब हमने दो संगत भुजाएं बराबर कर ली, एडी ए बी जो थी वो एडी के बराबर कर दी, जो एसी थी वो एई के बराबर कर दी। मतलब दोनों त्रिभुजों की बात करें, बड़े वाले और छोटे वाले त्रिभुज में, तो संगत भुजाएं हमने बराबर कर दी, दो संगत भुजाएं। अगर दो संगत भुजाएं बराबर हैं और एक कोण इनके अंतर्गत का हम बराबर कर दें तो भुजा कोण भुजा समरूपता लग जाएगी, या तीसरी भुजा बराबर कर दो तो भुजा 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 समरूपता लग जाएगी। कोण आसानी से हो सकता है, क्यों? देखो ध्यान से, अभी हटा रहे मैं, कोण आसानी से क्यों हो सकता है? देखो ये कोण ए जो है ना, देखो दोनों में नहीं उपस्थित है, ये बड़े वाले त्रिभुज में उपस्थित है, एबीसी में भी और एडीई में। कोण ए उभयनिष्ठ है, दोनों में है। कोण ए चाहे बड़ा वाला त्रिभुज लोगे तो भी तुम्हें मिलेगा, छोटा वाला त्रिभुज लोगे तो भी मिलेगा। तो दो भुजाओं का अनुपात बराबर है, एक कोण अगर बराबर है तो भुजा कोण भुजा समरूपता से सिंपल हमारे पास सिद्ध हो जाएगा। आसान क्वेश्चन था, एकदम आसान क्वेश्चन था। क्या लिखोगे यहां पर, कौन सा कोण, और लिखते हो कोण बी ए सी लिखते हैं, बी ए सी बराबर है डी ए सी के, डी ए ई के, उभयनिष्ठ कोण। कौन सा कोण है? उभयनिष्ठ कोण लिखोगे। अतः कौन सी समरूपता? दो भुजा एक कोण, भुजा कोण भुजा। देख रहे हो जो भुजा हमने ली है, ये भुजाएं जो ली है इसी के अंतर्गत वाला कोण है, हमेशा बीच वाला कोण है। ऐसा नहीं कि कोण कहीं ये हम सी या बी बराबर कर रहे हैं, कोण ए ही देखो बराबर हो रहा है। भुजा कोण भुजा समरूपता से, क्या है समरूपता से? भुजा कोण भुजा समरूपता से ये दोनों त्रिभुज समरूप है। त्रिभुज ए डी ई जो है वो समरूप है ए बी सी के। बस यही बात हमें प्रूफ करनी थी।
ये आसान था क्वेश्चन, इस पिछले वाले के कंपैरिजन में आसान था। ये भी आसान है क्वेश्चन, बस थोड़ा फिगर हमें ध्यान से देखना है, बाकी ये क्वेश्चन बेहद आसान है, आराम से बस समीकरण एक दो आपको बना ही लेने हैं, इससे सर्वांगसम से भाग लगा दो, आंसर आ जाएगा। एक कोण आपको समरूप दिखा देना है। क्लियर है सभी को? कोई डाउट तो नहीं भाई? सबको समझ में आ रहा है कि क्या चल रहा है? क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन देख रहे हो आप, एक पेज से ऊपर का नहीं है, लेकिन क्वेश्चन अच्छे नंबर्स में ये पूछे जाएंगे। दो ती, तीन मार्क्स से कम में नहीं आएगा, तीन चार मार्क्स में आएगा, और जो अच्छे क्वेश्चन इसी में बड़े होंगे वो चार से पांच मार्क्स में बनेंगे जाके। चले आगे, ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या है, इसमें फिगर नहीं दिया है, चलो फिगर बनाना पड़ेगा भाई। कह रहा है समांतर चतुर्भुज एबीसीडी की बढ़ाई गई भुजा एडी पर स्थित बिंदु ए बिंदु स्थित ई बिंदु तथा भुजा बीई सीडी को एफ पर प्रतिच्छेद करती है, तो दर्शाइए कि ए बी ई समरूप है त्रिभुज सी एफ बी के। ठीक है, पहले जो दिया गया उसकी बात करते हैं। क्या दिया गया है? समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी। मैं बनाता हूं थोड़ा डायग्राम, आर्ट पे ना जाना, मेरी आर्ट बहुत गंदी है भाई। ठीक है, आप स्केल से खींचना आराम से प्रॉपर, ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए। थोड़ा ज्यादा टेढ़ा लग रहा है डायग्राम। ठीक है, ठीक है, अब समझ लो, ऐसे ही समझ लो। कह रहा है एक समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी है, हमने बना दिया ए बी सी डी। ठीक, ए बी सी डी मैंने एक समांतर चतुर्भुज बना लिया। कह रहा है भुजा ए डी पर स्थित ई, बढ़ाई गई भुजा ए डी, ए डी भुजा कहाँ है ये, इसको बढ़ाया, ए डी भुजा को जब बढ़ाया, ठीक, ये बढ़ा दिया, तो यहां पे मान लिया बिंदु ई है, एक बिंदु ई, ये बिंदु हमें यहां पर ई मिला, ई एक बिंदु है, तथा बी ई, बी ई कहां मिलेगा, ये तो बी है, ई कहां मिलेगा, जब बी से ई को मिला देंगे तो बी ई, ठीक, बी ई, बी भुजा सी डी को, सी डी कहां है भाई, सी डी ये है, एफ बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है, ये बिंदु हमें एफ मिल गया, ठीक, जहां पे प्रतिच्छेद कर रही थी एफ मिल गया बिंदु। ठीक, दर्शाइए कि A B E, A B E ये वाला जो हमने बनाया C F B, C F B के समरूप, मतलब ये वाला त्रिभुज इसके समरूप, ये बड़ा, ये वाला त्रिभुज इसके समरूप है, ये वाला इसके समरूप हमें यहां पर दिखाना है।
ठीक है, समझ गए ना फिगर क्या कह रहा था मैं, फिगर एक बार फिर से कर देता हूं। ए बी सी डी एक चतुर्भुज था हमारे पास, इसने कहा ए डी भुजा को बढ़ाया, ई बिंदु मिला हमें, कह रहा है ए डी भुजा को ई बिंदु तक बढ़ाया, ई जो एक बिंदु था इससे बी सी, बी सी भुजा जो थी वो सी डी को एफ पे प्रतिच्छेद कर रही थी, तो बी सी बी ई जब हमने बनाई तो सी डी को हमने देखा कि यहाँ पर प्रतिच्छेद हो रही है, इसको हमने एफ नाम दे दिया। अब हमें समरूप दिखाना है, दिखाते हैं। फिर से वही नाइन्थ क्लास की बात थोड़ी सी यहां पर यूज होने वाली है। क्या, अगर दो समांतर भुजाएं हैं, अगर समांतर दो भुजाओं को कोई तिर्यक रेखा काटती है तो जहां पर भी ये कुछ जेड टाइप का बनता है, याद है जेड, वहां पे बताया होगा शायद, ये जेड जो बनता है ये कोण बराबर होते हैं, मतलब कि ये इसका ये कोण जो होगा इसके ये कोण के बराबर होगा, एकांतर कोण है ना, ये कोण ये कोण के बराबर होगा। जब भी दो समांतर भुजाओं को कोई तिर्यक रेखा काटती है तो ये कोण ये कोण के बराबर होता है। कौन से कोण होते हैं ये, एकांतर कोण। यहाँ पर भी बनना है, देखो कहाँ पे बनना है वो बताते हैं। ये तुम्हें जेड दिखेगा यहाँ पे, देखो ये दो समांतर भुजाएं हैं, एक डीसी एक ए बी। पहले समांतर चतुर्भुज की कुछ बातें लिख देते हैं ताकि अच्छे से क्लियर हो जाए। हमें क्या दिया है वो लिखते हैं, फिर उसके बाद चलते हैं। दिया है लिखते हैं, क्या दिया है, समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी है, समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है, ऐसा लिखते हैं। ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है, ठीक। ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है। अगर ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है तो इसकी कौन कौन सी भुजाएं समांतर हैं, एक ए बी जो है वो हमारे पास समांतर है डी सी के, तथा ए डी जो है वो समांतर है बी सी के। दो भुजाएं यहां पर आपस में समांतर होती हैं। समांतर चतुर्भुज में पता है कि ये भुजाएं और ये भुजाएं समांतर होती है, तो समांतर दिखा दी। ए बी और डी सी समांतर है, अब दिख रहा है ए बी और डी सी समांतर, इसको ये बी ई जो है ये तिर्यक रेखा काट रही है। अब वही बात आ गई कि दो समांतर भुजाएं हैं, इसको कोई ये तिर्यक रेखा काट रही है, तो ये कोण जो होंगे इसके, ये कोण, ये कोण और ये कोण एकांतर कोण होते हैं, बराबर होंगे। यहां कौन से एकांतर कोण है, एक ये ई, रुकना एक मिनट, ये कोण जो होगा वो हमारे पास बराबर होगा इस कोण के, ठीक। ये बात तो क्लियर हो गई कि यहां से ये कोण जो होगा वो ये कोण के हमारे पास क्या होगा, बराबर होगा। कोण बी जो है वो कोण ई के हमारे पास बराबर होगा। ये हमें दिख रहा है, ये जेड बनना है तो जब भी ये जेड बनता है, ये आपको दिख गया होगा ये जेड, यहां से अगर हम बात करें अरे एक सेकेंड, कहाँ गया जेड मेरा, इस साइड आ गया, ये जेड, तो ये वाला और ये वाला बराबर होगा, ये भी कह सकते हो, या ये वाला ये वाला, दोनों बातों का मतलब सेम ही है। अब अच्छा ये कोण हमें यही तो समरूप दिखाना है, कौन सा त्रिभुज, वैसे कोण ये भी और इसके बराबर होगा, लेकिन उससे हमें कोई फायदा नहीं मिलेगा कि ये कोण ये कोण बराबर है, उससे कोई फायदा नहीं मिलेगा। एक त्रिभुज हमें ये लेना है ए बी ई, क्योंकि ए बी ई की बात है, एक सी एफ बी, एक सी एफ बी की बात है, तो ये कोण एक यो कोण के तो बराबर कर दिया हमने, ठीक। और क्या हो सकता है, अगर ये दो कोण बराबर है, समांतर चतुर्भुज की भी एक प्रॉपर्टी यहाँ पर लग सकती है क्या, पहले ये कोण मैंने बराबर कर दिया तो वो लिख देता हूँ, यहाँ पर लिखता हूँ कौन से, दोनों पहले त्रिभुज लिख लेता हूँ, त्रिभुज ए बी ई तथा त्रिभुज कौन सा है दूसरा वाला, C F B, C F B में क्या है इसमें, कोण ई जो है, कोण ई जो है वो बराबर है कोण बी के। क्यों बराबर है, क्योंकि एकांतर कोण है। एक बात तो ये हो गई, क्या है, एकांतर कोण। अच्छा एक चीज और, अगर दो समांतर चतुर्भुज है तो क्या समांतर चतुर्भुज की प्रॉपर्टी आप एक लोग जानते हो कोई, कि समांतर चतुर्भुज में क्या होता है? एक तो ये हमारे पास भुजाएं समांतर होती हैं तथा सम्मुख कोण भी बराबर होते हैं, ये बात पता है कि कोण ए जो होगा वो कोण सी के क्या होगा, बराबर होगा, कोण ए जो होगा वो कोण सी के बराबर होगा, क्योंकि समांतर चतुर्भुज में सम्मुख कोण बराबर होते हैं। ये कोण इसके बराबर होगा, कोण बी जो होगा कोण डी के बराबर होगा, लेकिन हमें ए और सी को अगर बराबर कर लें तो काम हो जाएगा। क्यों, देखो अगर ए सी को बराबर कर लेंगे तो ए कोण कहां मिलेगा, इस वाले त्रिभुज में, और सी कहां मिलेगा, सी एफ बी में, तो दो तो कोण बराबर हो जाएंगे, एक ई और एक बी और एक ये एक ये। अगर दो कोण बराबर हो गए तो कोण कोण समरूपता से इसको सिद्ध कर देंगे, कोण कोण समरूपता से दोनों त्रिभुज समरूप है, आसान तो हो गया। कोण ई कोण बी के एकांतर कोण से समरूप हो गए, और यहां से हमें पता है कि कोण ए जो है वो कोण सी के क्या है, बराबर है, क्योंकि लिख देते हैं यहां पर सम्मुख कोण है, लिख दो समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण है, लिख देते हैं समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण है। ये भी नाइन्थ की बात है, लेकिन पुराने पाप हैं वो कहां से धुल सकते हैं। समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण है, कोण ए जो है वो कोण सी के बराबर है, कोण ई जो है वो कोण बी के बराबर है, क्योंकि ये दो समांतर भुजाओं को एक ये तिर्यक रेखा अगर ये कोई काट रही है, हमें पता है, या आ, आ, ऐसे समझ लो ना, इन दो समांतर भुजाओं को क्यों समझे, हम ऐसे समझ लेना कि कोण ये समांतर भुजाएं हैं, मैं उस तरफ से एक्सप्लेन कर रहा हूं तो अभी कंफ्यूजन हो रहा होगा। एक ये जो समांतर भुजाएं, समझ रहे हो ना, समांतर चतुर्भुज की ए ई और बी सी, ये हमारे पास समांतर है ना, ए ई जो इधर गई है, इधर ये बी सी है, ठीक। इसको ये तिर्यक रेखा हमारे पास ये काट रही है। अगर ये तिर्यक रेखा ऐसे काट रही है तो ये कोण और ये कोण बराबर होगा, ये जेड बनना है, ठीक। तो ये कोण हमारे पास इस कोण के कैसे बराबर है, क्योंकि ये दो समांतर भुजाएं हैं और ये समांतर भुजाएं हैं, तो ये तिर्यक रेखा ये वाली काट रही है, आप इसको ना देखो, ये वाली ये तिर्यक रेखा काट रही है, तो ये कोण और ये कोण क्या हो जाएंगे बराबर, तो कोण ई कोण बी के बराबर हो गया एकांतर कोण, और सम्मुख कोण से ये कोण ये कोण बराबर हो गया। अगर ये दोनों कोण बराबर हो गए तो यहां से हम डायरेक्टली बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हो, कोण कोण समरूपता से, अतः लिख दो कोण कोण समरूपता, कोण कोण समरूपता से हम कह सकते हैं कि त्रिभुज जो हमारे पास जो हमने लिए थे ए बी ई समरूप है त्रिभुज सी एफ बी, बस प्रूव हो गया, ठीक है। अच्छा था क्वेश्चन, क्योंकि इसमें फिगर हमें खुद से बनाना था और दूसरी बात हमें दोनों प्रॉपर्टी यूज हो रही थी। एक तो समांतर चतुर्भुज की प्रॉपर्टी कि हमारे पास सम्मुख कोण बराबर होगा, दूसरी हमारे पास एकांतर कोण की प्रॉपर्टी कि समांतर ये अगर दो भुजाएं हैं, एक ए ई समांतर है बी सी के, ये तिर्यक रेखा अगर काट रही है तो ये हमारे पास कोण इस कोण के बराबर होगा क्योंकि सम्मुख कोण है। इसी कोण को बराबर करने से फायदा है। अगर देखो मान लो हम ये हम ले रहे थे कि ये समांतर है ये समांतर है, इस समांतर से अगर हम इसको इसको बराबर करते तो उससे कोई फायदा नहीं था, क्योंकि इस त्रिभुज और इस त्रिभुज की मैं बात ही नहीं करनी थी, कर सकते थे वैसे, चल जाता काम ऐसे भी, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, इसी से काम चला लेते हैं, आसान है इस तरीके से करना, वैसे हमारे पास टफ हो जाता क्वेश्चन, ठीक है। क्लियर है सभी को, कोई डाउट तो नहीं यहाँ तक? बस यही दोनों प्रॉपर्टी से क्वेश्चन हमारे पास सिद्ध हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, अच्छा क्वेश्चन है ये भी। 6.40 आकृति में ए बी ए सी के बराबर है। कौन सी ए बी है भाई, देखते चलो, देखते चलेंगे। ए बी जो है वो बराबर है ए सी के। अच्छा, जैसे ही फिर से वही बात आ गई जो अभी हमने पीछे सीखी थी कि ये वाले को, हाँ ये वाले में कि दो भुजाएं अगर बराबर है, कहां पे किया था, किया था कहीं पे, हाँ ये कोण एक कोण दो के बराबर है तो ये हमने भुजाएं बराबर की थी, यही सेम चीज आ गई। ये अगर दोनों भुजाएं बराबर हैं, ए बी और ए सी अगर बराबर है तो कोण बी जो होगा वो कोण सी के भी बराबर होगा, आपको पता हो गया, क्योंकि ये हमारे पास अगर ये भुजाएं दोनों बराबर हैं तो इसके सामने वाली भुजा, सम्मुख भुजाएं जो होती हैं इनके सम्मुख कोण भी क्या हो जाते हैं, बराबर हो जाते हैं। इसके सम्मुख कोण ये, इसके सम्मुख कोण ये, तो बी और सी कोण भी बराबर होगी, ठीक। पहले हम यही से स्टार्ट करें क्या, थोड़ा थोड़ा स्टार्ट करते हैं लिखना, सीधा स्टार्ट करो। दिया है, क्या दिया है कि ए बी जो है वो ए सी के बराबर है, अतः इससे क्या कंक्लूजन निकलेगा कि कोण जो बी है वो बराबर है कोण सी के। पहला समीकरण यहीं पे छोड़ दो, आगे चलते हैं, इसको हटाते हैं।
अब क्या कह रहा है, कह रहा है कि एक समद्विबाहु त्रिभुज है, दो भुजाएं बराबर होंगी, समद्विबाहु तो हो ही गया। एबीसी को बढ़ाई गई भुजा सीबी पर स्थित ई पर मिलती है। एबीसी में क्या किया गया, सीबी को, सीबी को बढ़ाई गई भुजा ई पर मिलती है, ठीक ई पे मिली। यदि एडी और बीसी लंब है, एडी और बीसी लंब है, ठीक, ये एडी लंब है बीसी पर 90 डिग्री बन भी रहा है। ईएफ और एसी पर, ईएफ पे ये ईएफ जो है वो एसी पे हमारे पास क्या है, ईएफ जो है वो एसी भुजा पर लंब है, ठीक है, ये भी ये हमारे पास लंब है इस एसी भुजा पर। तो सिद्ध कीजिए एबीडी कहाँ है भाई, एबीडी एक बार इसको दिखाते हैं, एबीडी, एबीडी ये वाला, ठीक, एबीडी हो गया। सीईएफ, सीईएफ कहाँ है, सीईएफ ये सीईएफ, अच्छा इन दोनों को हमें समरूप दिखाना है, ये रेड और ब्लू वाले को समरूप दिखाना हो जाएगा। देखो कैसे, बहुत आसान हो गया ये तो क्वेश्चन। एक कोण तो हमने ये बराबर कर लिए, कौन सा कोण, एक ये कोण था, इस वाले रेड वाले में ये वाला कोण, रेड से ही दिखा देते हैं, रेड वाले में कोण बी जो है और ब्लू वाले में कोण सी जो है, ये तो बराबर हो गए, दो कोण बराबर हो गए, अरे एक कोण बराबर हो गया, ये कोण इसके बराबर हो गया और ये कोण ये भी बराबर है। देखो रेड वाले में आओ, रेड वाले में अगर देखो तो ये भी 90 डिग्री है, क्योंकि इधर 90 ये भी 90, बात एक ही है, और ये भी 90 है, तो ये तो सिद्ध हो गया यार, ये भी 90 है, दो कोण बराबर है तो दो कोण समरूपता से हो जाएगा। सीधे लिखो, स्टार्ट करते हैं, इसको हटा रहे, ये तो आसान हो गया, फर्जी क्वेश्चन है। देखो ठीक, अब मैं लिखता हूं, क्या लिखता हूं, ये कोण तो बराबर कर लिए, लिख, इसको भी दिया है, सेकंड पॉइंट डाल देते हैं, दिया आएगा, ये फर्स्ट पॉइंट था मान लो, सेकेंड पॉइंट यहाँ पे लिख लेते हैं। क्या सेकेंड पॉइंट दिया है कि ये लंब वाले लिख लेते हैं, एडी जो है वो लंब है किस पे, बीसी पे, और ईएफ जो है वो लंब है किसके, एसी के। ये दोनों अगर लंब है तो कौन कौन से कोण बराबर हो जाएंगे, अतः कोण जो डी है वो हमारे पास कोण एफ के बराबर है, क्योंकि लंब है तो दोनों बराबर ही है, कोण एफ के बराबर है। ये कोण जो हमारे पास डी है वो एफ कोण के बराबर है, तो दो कोण बराबर हो गए, एक डी और एफ कोण बराबर हो गया, एक बी और सी कोण बराबर हो गया। तो हम यहाँ पर लिखते हैं अतः कोण कोण समरूपता से, कोण कोण समरूपता से, बस दोनों त्रिभुज समरूप लिख दो सीधा। त्रिभुज कौन से त्रिभुज थे भाई, ए बी डी समरूप है त्रिभुज ई सी एफ के। ठीक है, आसान था क्वेश्चन। बस दोनों कोण अगर हमने यहाँ पर क्या किए, दोनों कोण अगर हमने यहाँ पे समरूप दिखा दिए, मतलब दोनों कोण हमने क्या किए, इक्वल दिखा दिए, तो कोण कोण समरूपता से आराम से हम इसको समरूप सिद्ध कर सकते हैं। कोण बी कोण सी के हमारे पास बराबर था, कोण डी कोण एफ के, दोनों क्वेश्चन में ही गिवन थे। बस एक प्रॉपर्टी याद रखनी है कि ये दोनों भुजाएं बराबर हैं तो इनके सम्मुख कोण बराबर होंगे। बस वही पहला लिखा है बी और सी, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये तो आपको दिख ही रहा है कि ये 90 है, ये 90 है, तो इक्वल ही है। ठीक है, तो ये बस इतना सा क्वेश्चन है, आसान सा क्वेश्चन था, फर्जी क्वेश्चन हो जाएगा आराम से। ठीक है, क्लियर है। चलिए अगले क्वेश्चन पे, ये तो बहुत ही छोटा क्वेश्चन था। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है कि एडी और पीएम त्रिभुजों एबीसी और पीक्यूआर की क्रमशः माध्यिकाएं, ठीक, बहुत अच्छी बात है। जबकि त्रिभुज एबीसी समरूप है पीक्यूआर के, तो सिद्ध कीजिए एबी बटे पीक्यू बराबर एडी बटे पीएम है। बहुत अच्छा क्वेश्चन, ये लास्ट क्वेश्चन है आज का। ठीक, बस यहीं पे अपनी क्लास आज फिनिश करेंगे। एक क्वेश्चन और, ये अंतिम क्वेश्चन है, इसको और आराम से कर लो, फिर क्लास को अपनी फिनिश करेंगे। सारे क्वेश्चन की टाइप की प्रैक्टिस हो जाएगी। अगर ये क्वेश्चंस कर पा रहे हो तुम तो आराम से, कोई दिक्कत की बात नहीं, सारे क्वेश्चन तुम लगा के आओगे। बस जो मैंने चीजें कॉन्सेप्ट बताई हैं इन्हीं पर आधारित कोई क्वेश्चन आपको वहां पे मिलने वाला है। ठीक है, क्लियर है सभी को? कह रहा अब यहाँ पर देखो क्वेश्चन में कह क्या रहा था, इस बार इसने समरूप तो दिया है, लेकिन A B P Q A D और पी एम ये कुछ भुजाओं का अनुपात जो लिया है इसको हमें दिखाना है। देखते हैं क्या कहना चाह रहा है। कह रहा है एडी और पीएम त्रिभुज एबीसी और पीक्यूआर की क्रमशः माध्यिकाएं, एडी और पीएम माध्यिकाएं क्या दिया है, लिखते हैं, स्टार्ट करते हैं सीधा। दिया है, क्या दिया है, एडी और पीएम, एडी व पीएम माध्यिकाएं, सीधे लिख रहा हूं, माध्यिकाएं, माध्यिकाएं हैं। अरे माध्यिकाएं तो सही से लिखो, माध्यिकाएं हैं। ठीक, अगर एक बात समझो, अगर एडी इस माध्यिका है एबीसी में, पीएम माध्यिका है पीक्यूआर में, तो एक बात तो ये क्लियर हो गई कि ये डी बिंदु जो है ये मध्य बिंदु होगा, ये एम बिंदु जो होगा ये मध्य बिंदु होगा। लिख देते हैं सीधा, अतः डी तथा एम बीसी व क्यूआर के मध्य बिंदु है। क्रमशः लिख दो, क्रमशः बीसी व क्यूआर के मध्य बिंदु है, क्योंकि माध्यिका है तो मतलब कि मध्य में है। बीसी का मध्य बिंदु डी है, क्यूआर का मध्य बिंदु एम है, क्यूआर का, क्यूआर के मध्य बिंदु है।
क्या है? मध्य बिंदु। ठीक, जो पता है वो बस उसी भाषा में लिखते जाओ और कुछ नहीं है। अगर ये मध्य बिंदु है, सीधी सी बात समझो, अगर डी मध्य बिंदु है तो बीसी को हम क्या करते हैं, यहां से बीडी को हम क्या करते हैं, बीडी को हम एक बटे दो बीसी लिख सकते हैं। देखो अभी लिख के दिखाते हैं, बीडी को एक बटे दो बीसी लिख सकते हैं। अरे बीसी जो हमारे पास है इसका आधा ही तो ये डी होगा, क्योंकि हमें पता है कि डी हमारे पास यहां पर क्या है, डी हमारे पास मध्य बिंदु है, मतलब आधा ये है आधा ये, तो बीसी का अगर हम आधा करेंगे तो बीडी पे मिल जाएगी, या ये बोल दो चाहे ये बोल दो। बीसी को आप डीसी का आधा भी बोल, डीसी को आप बीसी का भी आधा बोल सकते हो, और बीडी को भी हम बीसी का ही आधा बोलेंगे, ये बात आपको पता है, क्योंकि हमें दिख रहा है कि बीसी का मध्य बिंदु डी है, तो हमने बीडी बराबर हाफ बीसी लिख दिया। ऐसे क्यूएम बराबर हम लिख देते हैं, क्यूएम बराबर हाफ क्या हो जाएगा, क्यू आर, क्यू आर का आधा है, सीधी बात ये है। इसको समीकरण एक व दो दे दो। अब आगे बात करते हैं, ठीक। अब क्वेश्चन में क्या हमें सिद्ध करना है, एक तो हमें ये समरूप दिया गया है, इसका भी तो कहीं यूज होगा। देखो क्या दिया गया, हमें दिया गया है, सेकंड पॉइंट डाल देते हैं, ये भी दिया ही गया है ना, फर्स्ट जो जो दिया गया ये पहला पॉइंट दिया आएगा, इससे ये क्या क्या कंक्लूजन हमने निकाल लिए, ठीक, यहां से आता लगा के। ऐसे दिया आएगा सेकेंड पॉइंट, क्या दिया है सेकेंड पॉइंट में कि त्रिभुज ए बी सी जो है वो समरूप है त्रिभुज पी क्यू आर के। अब ये दिया है तो ऐसे ही थोड़ा दिया है, कुछ तो यूज करा ही रहा होगा तभी दिया है। अगर A B C P Q R के समरूप है तो संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होगा, सीधी सी बात ये, हमें तो ये दिखाना है। तो ए बी, इस त्रिभुज की हमने ए बी ली, तो इसकी कौन सी पी क्यू बराबर होगी ए सी पी आर के, ए सी और पी आर के, ठीक। इस भुजा, इसकी ये भुजा और इसकी ये भुजा, इस एर, इसकी ये भुजा, इसकी ये भुजा, इसकी ये भुजा और इसकी ये भुजा हमने क्या कर दी बराबर, ये भी बराबर होगी। बीसी जो होगी वो क्यू आर के हमारे पास क्या होगी, बराबर होगी। तो बीसी और क्यू आर वाली ले लेते हैं क्योंकि इसी का हम उपयोग करेंगे, कोई भी दो ले लो, इसी से काम, इससे क्या करना है, इसका भुजा का हमें क्या, हमें तो ये समरूप दिखाना है ना, ए बी डी और पी क्यू एम, क्योंकि यही तो दिया गया ए बी बटे पी क्यू, ए बी बटे पी क्यू, ठीक, और ए डी बटे क्यू एम पी एम, ठीक। तो ए बी बटे पी क्यू जो होगा, ए बी बटे पी क्यू जो होगा वो बी सी और क्यू आर के बराबर होगा, बी सी बटे क्यू आर। ये बात समझ में आई क्या बोला मैंने? देखो बात समझ लो एक बार फिर से। ये दिया है कि एबीसी समरूप है पीक्यूआर के, ये एबीसी जो बड़ा वाला त्रिभुज है इस पीक्यूआर के बड़े वाले त्रिभुज के बराबर है। तो इस भुजा का इस भुजा के साथ अनुपात और इस वाली भुजा का इस वाली भुजा के साथ अनुपात बराबर होगा, और एसी और पीआर भी बराबर होगा, वो बात सही है, तीनों लिख सकते हैं लेकिन दो से काम चल जाएगा। यही दो हमने क्यों ली है, क्योंकि यहीं पे हमें दिख रहा है कि बीसी और क्यूआर बनना है, ये बीसी और क्यूआर आ रहा है, ये भी बीसी और क्यूआर है, तो इसकी दो से इधर गुणा करके इधर भी दो से गुणा करके इसकी जगह हम वैल्यू रख सकते हैं। अब इसको हम दे देते हैं क्या, समीकरण तीन।
अब समीकरण तीन में हम क्या करेंगे, समीकरण एक व दो से वैल्यू रखते हैं, ठीक है। अब यहां पे लिखते हैं समीकरण तीन में समीकरण एक व दो के मान रखने पर, समझ गए। इससे होगा क्या, देखो बीसी की जगह हम क्या रख सकते हैं, टू बी डी रख सकते हैं, क्यू आर की जगह क्या रख सकते हो, तो दो ही गुणा कर दो, दो टू क्यू के एम रख सकते हैं। तो ए बी बटे पी क्यू बराबर होगा, बी सी की जगह हमने रखा टू बी डी और क्यू आर की जगह रखा टू क्यू एम, टू से टू का काम पैंतीस, ए बी बटे पी क्यू तो बी डी बटे क्यू एम, ये आ गया। क्या यही सिद्ध करना था? ए बी बटे पी क्यू लेफ्ट तो आ गया, बी डी बटे क्यू एम आ गया, इधर हमें सिद्ध करना है ए डी बटे पी एम। ए डी कहाँ है भाई, अब तो थोड़ा सा थोड़ा सा और सोचने की बात है। अभी ए डी कहाँ है, ए डी और पी एम, मतलब बड़े वाले त्रिभुज हमें समरूप दिए गए, हमें छोटे वालों को समरूप एक प्रकार से दिखाना है, समझ रहे हो। तो ए बी पी क्यू और ए डी पी एम हमें यहाँ पर बताना है कि ए डी और पी एम भी क्या होंगे, बराबर होंगे। हम कहां तक आ गए, ए बी बटे पी क्यू बराबर है बी डी बटे हमारे पास क्यू एम के, ठीक, बी डी और क्यू एम। देखो अगर हमारी ये भुजा बराबर है, देखो ये भुजा तो हमने बराबर कर ली, हमें ये क्वेश्चन में दिया गया था ना कि ये त्रिभुज जो एबीसी है वो पी क्यू आर के समरूप है, एबीसी पी क्यू आर के समरूप है। तो हमने क्या किया था कि ए बी और पी क्यू और बी सी और क्यू आर को दो भुजाओं का अनुपात बराबर ले लिया था। अगर कोई दो त्रिभुज समरूप होते हैं तो एक कंडीशन और हमें पता है कि संगत कोण भी बराबर होते हैं, ये भी पता है ना। तो कोई इसी इन्हीं दोनों संगत भुजाओं के मध्य वाला कोण ले लेते हैं, तो भुजा कोण भुजा समरूपता एक प्रकार से हम यूज कर रहे हैं। मान लो कि दो भुजाएं ली है, इनके मध्य का कोण बी और क्यू, इनको भी हमने क्या ले लिया बराबर, कि कोण बी जो है वो बराबर है कोण क्यू के, इसको मान लो कि कोण बी जो है वो कोण क्यू के बराबर है, इसको समीकरण चार मान लेते हैं, ठीक। अगर कोण बी और कोण क्यू बराबर है तो कोण बी जो है वो छोटे वाले वाली कोण की, अगर हम त्रिभुज की बात कर लें इसकी, जो हमारे पास ये वाला त्रिभुज है ए बी डी और ये पी क्यू एम, इन दोनों कोण की अगर हम बात, इन दोनों त्रिभुजों की बात कर लो तो ये कोण बी और क्यू बराबर है, ये तो हमें इससे पता चल गया। और ए बी बटे पी क्यू, ए बी बटे पी क्यू और बी डी बटे क्यू एम, बी डी बटे क्यू एम, ये दोनों भुजाओं का अनुपात बराबर है, ये कोण बराबर है, तो भुजा कोण भुजा समरूपता से ये ए बी डी जो होगा वो पी क्यू एम के क्या होगा, समरूप। जो बड़े वाले त्रिभुज हमें समरूप दिए गए थे और छोटे वाले त्रिभुज यहां से हमने क्या किए, समरूप दिखा दिए। तो हम यहां पे क्या लिखेंगे, अतः छोटा वाला त्रिभुज कौन सा, पहला वाला ए बी डी, त्रिभुज ए बी डी तथा और कौन सा, P Q M, P Q M समरूप होंगे। ठीक, अगर ये समरूप होंगे, अब सीधी सी बात, अब अगर ये समरूप हैं, कौन कौन से, ये छोटे वाले दोनों त्रिभुज अगर समरूप हैं तो अब इनकी संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होगा। तो हम लिख सकते हैं ए बी बटे पी क्यू, ए बी बटे ए बी बटे पी क्यू बराबर होगा ए डी बटे पी एम के, ए डी बटे पी एम के। तो हमने संगत दो भुजाएं बराबर ले ली, कौन सी, A B P Q, A D और पी एम। क्यों यही ली, क्योंकि यही सिद्ध करना है, A B P Q, A D P M. तो यहां से क्या हो जाएंगी, ये हमारे पास बराबर हो जाएंगी, यही हमें सिद्ध करना था, प्रूव हो गया। समझ गए ना। इसको एक बार मैं फिर से रिपीट कर देता हूं क्योंकि थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया था इस क्वेश्चन में। क्या हो रहा था, कह रहा था एडी और पीएम जो है त्रिभुज, इनकी माध्यिकाएं थी। इन दोनों त्रिभुज जो बड़े वाले थे कौन कौन से, एबीसी और पीक्यूआर की माध्यिकाएं कौन सी थी, एडी और पीएम। अगर एडी और पीएम माध्यिकाएं हैं तो ये बीसी को मध्य बिंदु पे काटेंगी, पीक्यू को एम मध्य बिंदु पे काटेगा। अगर बीसी को डी मध्य बिंदु पे काट रहा है, पीआर को एम मध्य बिंदु पे काट रहा है, तो हम लिख सकते हैं यहां से कि डी एम क्रमशः बीसी और क्यूआर के मध्य बिंदु है। तो बीडी जो होगा, ये बीडी जो हम अगर लें छोटा वाला, ये बीसी का आधा होगा। ऐसे ही जो क्यू क्यूएम जो होगा वो क्यूआर का क्या होगा, आधा होगा, पूरे क्यूआर का आधा होगा। फिर हमने क्या दिया गया था कि ये दोनों त्रिभुज समरूप हैं, कौन से, बड़े वाले। अगर बड़े वाले दोनों त्रिभुज समरूप हैं तो ये A B P Q B C Q R हमने लिया। ये बी सी और क्यू आर ही हमने क्यों लिया, यहां पर ये भी तो ले सकते थे कि ए सी और पी आर ले लेते सर, उससे कोई फायदा नहीं था, क्योंकि बी सी और क्यू आर का यहां से हम यूज कर सकते हैं। ये दो से इधर गुणा करेंगे, दो से इधर गुणा करेंगे, तो बी सी और क्यू आर की जगह हमने वैल्यू रख दी two B D two Q R. तो इससे हमने क्या दिखा दिया, A B P Q two B D बटे क्यू एम के। कौन सा बी डी कहाँ है, ये बी डी, ये क्यू एम। दो संगत भुजाएं हमने क्या कर ली, बराबर दिखा ली। अगर एक संगत कोण और बराबर कर लें, ये कोण बी और कोण क्यू बराबर कर लें, तो दो भुजाएं और एक कोण बराबर है, तो भुजा कोण भुजा समरूपता से ये छोटा वाला त्रिभुज जो है ये समरूप हो जाएगा, क्योंकि छोटे वाले त्रिभुज की दो भुजाएं हमने बराबर कर ली हैं। ये तो हमने पता है कि इसकी हमने जो त्रिभुज समरूप लिया था तो हमें पता है कि कोण बी कोण क्यू के समरूप होगा, क्योंकि समरूप त्रिभुज में संगत कोण बराबर होते हैं। तो कोण बी और कोण क्यू भी हमने यहां पर बराबर लिख दिया। ये बराबर होने की वजह से क्या हुआ, ये हमारे पास एक ये और इसकी वजह से, इस कोण समीकरण चार की वजह से ए बी डी और पी क्यू एम समरूप हो गए, ठीक, क्योंकि ये हमारे पास दो संगत भुजाएं और ये कोण बराबर था तो ये समरूप हो गए। अगर समरूप हो गए तो सिंपल संगत भुजाएं फिर से हमारे पास बराबर होंगी, तो हमने A B P Q A D और पी एम को बराबर दिखा दिया, जो हमें सिद्ध करना था। तो छोटे वाले को जैसे ही समरूप दिखाओगे संगत भुजाएं बराबर हो जाएंगी, इसको हम प्रूव कर दिया यहां पर कि इस तरीके से क्या होंगे, इनके अनुपात बराबर होंगे, ठीक है। तो बस इतना ही हमें करना था आज त्रिभुज के One Shot में।
यहीं पे हम अपना त्रिभुज के One Shot फिनिश करते हैं। अगला One Shot सर्कल का आएगा, अब इसी पार्ट चलेगा, तो कोशिश करेंगे कि अगला आपको सर्कल का One Shot दे दें। आप लोग त्रिभुज के One Shot के लिए वैसे भी बहुत परेशान थे कि सर सिक्स चैप्टर का One Shot दे दीजिए, सर सिक्स चैप्टर का One Shot दे दीजिए, तो अब आपके पास अवेलेबल है। तो सभी लोग प्रॉपर ये पूरा One Shot जिसने भी कंप्लीट किया है वो मुझे जरूर कमेंट करके लास्ट में बताएगा। मैं पिछले कमेंट आपके पढ़े थे जब आपने वो वाला One Shot देखा था, त्रिभुज के अनुप्रयोग वाला जो One Shot देखा था, तो ए, त्रिकोणमिति के अनुप्रयोग, त्रिभुज के अनुप्रयोग बोले, त्रिकोणमिति के अनुप्रयोग वाला जो हमने One Shot लिया था वो आप लोग हमने देखे थे, उसमें सभी लोग बच्चों के कमेंट। तो आप लोग पूरा One Shot प्रॉपर कंप्लीट करेंगे। अपने पास टाइम बहुत कम है, तो प्रॉपर इसी हिसाब से आप पढ़ाई करेंगे। जल्दी आपको सर्कल का One Shot देंगे। कल आपकी लाइव क्लास होगी तो कल हम लोग लाइव मिलेंगे। कोई समस्या लगे तो बताना, और किसने कंप्लीट किया और सभी लोग कमेंट करके बताना, और कैसा था One Shot जरूर मुझे कमेंट करके बताना। मिलते हैं अगले One Shot के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।